हेलो जी, कैसे हैं आप सब? कैसे हो? फटाफट से बताओ। सब ठीक है? ऑडियो वीडियो सब ठीक है तो बताओ फटाफट से। ऑडियो वीडियो सब ठीक है, फटाफट से बता दो। मैं इतनी देर अपने यहाँ चला रहा हूँ स्ट्रीम को। लो जी, आज यूट्यूब ही कहीं उड़ गया हमारा तो। यूट्यूब की समस्या ही है लगता है। हम्म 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 हम्म। यूट्यूब भैया कहाँ गए? हमारा यूट्यूब रोज आजकल दिक्कत देने लग गया। एक मिनट बस, ये ऑन हो रहा है, कमेंट्स दिखने लग जाएंगे तो फिर शुरू करते हैं क्लास को। आ गई है लाइव क्लास हमारे सामने। वॉइस कम है, कम आ रही है क्या वॉइस? हेलो, लो जी, मैंने वॉइस अप कर दिया है, अब तो थोड़ा और अप किया तो फटने लग जाएगी। अभी ऑडियो ठीक है तो चलें शुरू करें। आ गए हम स्क्रीन पे। चलिए तो शुरू करते हैं आज की क्लास को। ठीक है, कमेंट्स मेरे सामने आने शुरू हो गए हैं।
अभी ऑडियो ठीक है तो चलें शुरू करें।
हाँ ऑडियो ठीक है जी। अब कमेंट्स मेरे सामने हैं, हालांकि मैंने कमेंट्स को लेना नहीं है, क्लास तो क्लास के तरीके से होगी। चलिए तो हम अपनी क्लास को शुरू कर लेते हैं। आज जो हमारा चैप्टर रहेगा वो business स्टडीज का चौथा चैप्टर है। ये business स्टडीज का हमारा चौथा चैप्टर है ये।
ठीक है, पहले तीन से तीन कौन कौन से चैप्टर हुए थे फटाफट लिख के बताओ, किसने तीनों चैप्टर अटेंड किए हैं? पार्थ, दीपक, पूजा, किसने तीनों चैप्टर अटेंड किए हैं फटाफट से बताओ। चैप्टर्स के नाम लिखो जब तक मैं सारी चीजें सेट कर रहा हूं। आज हमने टाइम पे क्लास शुरू कर दिया है, अच्छी बात यह है क्योंकि आज हमारा कंटेंट रेडी था। तीन चैप्टर हम कर चुके हैं business के, करे ना आप लोगों ने business के तीन चैप्टर। देखिए जी, आज जो हम चैप्टर करने वाले हैं उसका नाम है उद्यमिता, EntrepreneurShip. ठीक है, मैं आपको बता देता हूं। अभी कुछ स्टूडेंट कहते हैं सर english में, कुछ कहते हैं hindi में, तो देखिए english वाली भी पीडीएफ बन चुकी है, मैं इसको अपलोड करने वाला हूं। english में भी ये पीडीएफ अपलोड हो जाएगी, ये चैप्टर बना दिया गया है, देख लीजिए। ठीक है, english में भी ये चैप्टर बन चुका है, hindi में भी बन चुका है। english वाली फाइल मैं थोड़ी देर में ऐप पे अपलोड कर दूंगा। तो कुछ स्टूडेंट्स पूछते हैं ना सर english english, कुछ hindi hindi करते रहते हैं, तो दोनों के लिए मैटर बना रहा हूँ, कोशिश कर रहा हूँ जितनी जल्दी बन जाए। वर्ड टू वर्ड मैच है, बस ट्रांसलेट है, मतलब दोनों, दोनों की दोनों फाइलें सेम है। जिसको english में पढ़ना वो english में पढ़ पाएगा, जिसको english समझ नहीं आती वो hindi में पढ़ पाएगा। ठीक है, जिसको दोनों समझ नहीं आती वो भगवान ही मालिक है उसका। यस, पार्थ ने बिल्कुल बढ़िया बता दिया है कि कौन कौन से चैप्टर करें हैं। तो ये मैंने आपको बता दिया, ये english में भी फाइल मैं थोड़ी देर में ऐप पे अपलोड करने वाला हूँ। तो अब हम यहाँ पे पढ़ लेते हैं EntrepreneurShip. ठीक है, हमारा आज का टॉपिक है EntrepreneurShip. सबसे पहले अगर हम चैप्टर शुरू कर रहे हैं, देखिए अब मैं आप लोगों के कमेंट, मैंने नहीं ली क्लास, चैप्टर ऐप यूट्यूब पे ही है, पढ़ लेना ढंग से, नहीं ली तो आपने। अभी मैं इन कमेंट्स को देखना बंद कर रहा हूं क्योंकि क्लास ठीक चल रही है, तो इसलिए कमेंट्स अभी उल्टे हैं, अभी सिर्फ हम पढ़ेंगे। मैंने ये मोबाइल को उल्टा रख दिया है, ठीक है जी। अब मैं कमेंट्स को नहीं देख रहा हूं, अब मैं सिर्फ पढ़ा रहा हूं। तो जैसा मैंने आपको बताया दोनों लैंग्वेज में ये चैप्टर रेडी हो गया है। अब हम चैप्टर को शुरू कर रहे हैं। तो सबसे पहले आपको समझना है कि ये EntrepreneurShip है क्या, ये EntrepreneurShip क्या है, इसको समझना है, ठीक है जी। अब एग्जाम्पल लेंगे हम यहां पर। ये लाइट कैसे हो गया आज वापस से, लगता है किसी की नज़र लग गई हमें। अब ये सॉफ्टवेयर, मतलब सॉफ्टवेयर भी कभी ख़राब होते हैं, हार्डवेयर का तो समझ में आता है, सॉफ्टवेयर भी ख़राब होने लग गए। बताओ, पेन लाइट चल रहा है, बताओ। ठीक है, अब ठीक है। अभी ये EntrepreneurShip क्या है, उद्यम क्या होता है, ध्यान से देना। उद्यम क्या है, तो आपको एक चीज समझनी है, ऐसा business, मैं यहां पे कुछ चीजें लिख रहा हूं, किसी तरह का कोई business, ठीक है, जो कि कुछ नया करने जा रहा है, कुछ नए काम को आप करने जा रहे हो जो नॉर्मली नहीं होता है, कोई नए तरीके से नया इनोवेशन लेके आए हो जिसमें रिस्क बहुत ज़्यादा है, जिसमें रिस्क बहुत ज़्यादा है, कोई आप business करने वाले हो जो कि बिल्कुल नया है, जिसमें रिस्क का बेइंतहा रिस्क है, ठीक है, उसको हम बोलते हैं, जो वो करता है, जो बंदा उसको करता है उसको एंटरप्रेन्योर बोलते हैं, एंटरप्रेन्योर बोल देते हैं, एंटरप्रेन्योर बोल देते हैं, ठीक है, और उस काम को EntrepreneurShip बोल देते हैं। समझ रहे हैं? जो करता है उसको उद्यमी बोल देते हैं, हिंदी में बोलता हूं, जो व्यक्ति इस काम को करता है उसको उद्यमी बोल देते हैं, और जो ये काम होता है उसको उद्यम बोल देते हैं। अब क्वेश्चन ये आता है सर, ध्यान देंगे यहाँ पे, ये चीजें नोट कर लेना, बाद में क्या होता है आप लोग सिर्फ रट्टू तोता बन जाते हो, आप लोग सिर्फ रट्टू तोता बन के रह जाते हो, ठीक है, तो आपको रट्टू तोता नहीं रहना है यहाँ पे, ये बात ध्यान रखना। यहां पर आपको एक बात समझनी है, उद्यम क्या होता है, ऐसा काम जो आप आजकल शार्क टैंक इंडिया देख रहे हैं ना, शार्क टैंक इंडिया, इसमें जो लोग अपना आइडिया लेके आते हैं जिसमें वो कहते हैं यूनिक क्या है, यूनिक क्या है आपके आइडिया में, यूनिक मतलब नया काम है क्या, वो इसी, इसी तरह की चीजों पे पैसा लगाते हैं वो लोग, क्योंकि नए काम में रिस्क तो ज्यादा होता है पर रिटर्न बहुत ज्यादा आने के चांसेस होते हैं। ये आपका फ्लिपकार्ट, ये आपका अमेजन, ये आपका ओला, ये आपका स्विगी, ये आपका जोमेटो, ये आपका लेंसकार्ट और बहुत सारे मोबीक्विक, ठीक है, पेटीएम, ये सारे किस चीज के एग्जाम्पल, एग्जाम्पल हैं? ये सारे EntrepreneurShip के एग्जाम्पल हैं, ये सारे उद्यम के उदाहरण हैं। समझ रहे हैं? रिलायंस उद्यम का उदाहरण नहीं है, रिलायंस business का उदाहरण है, ये बात समझ लेना, डिफरेंस समझ लो। रिलायंस इंडस्ट्रीज, टाटा, बिरला, ये business के उदाहरण हैं। और जो मैंने आपको अभी उदाहरण दिए, पेटीएम, जोमेटो, मोबीक्विक, ठीक है, ये सारे, अ, फ्लिपकार्ट, स्नैपडील, ये सारे EntrepreneurShip के उदाहरण है, उद्यम के उदाहरण है। ये बात समझना, क्योंकि इसमें रिस्क बहुत ज्यादा है, ये नए काम को करने के लिए जा रहे हैं और ये business की तरह है, business की तरह है, व्यापार की तरह है, पर ये व्यापार नहीं है। हाँ, लॉन्ग रन में जाके ये business बन जाएंगे, लॉन्ग रन में जाके ये business में कन्वर्ट हो जाते हैं। अगर मैं रिलायंस को 1970 का जब कहूं, जब उन्होंने केला सिल्क का व्यापार शुरू किया था, ठीक है, जब उन्होंने केला सिल्क का काम शुरू किया था जब 1970 में, तब वो उद्यम था। आज वो उद्यम नहीं, आज वो प्योर business है। ठीक है, डिफरेंस समझ में आ गया आप लोगों को? आपको डिफरेंस समझ में आ गया? ठीक है जी। हाँ जतिन, आप तो आपको मैं वही बता रहा हूं, आपको, आपको यहां पर कुछ, एक मिनट मेरा कॉल आ गया, एक मिनट मैं इसको साइलेंट कर लूं। तो आपको दोनों चीजों में डिफरेंस समझ में आ गया। एंटरप्रेन्योर और business में डिफरेंस होता है, जो कि मैंने यहां पे आपको दिया हुआ है। जब आप इसको पढ़ेंगे तो मैंने इस पीडीएफ में इस चीज को टेकअप किया हुआ है, difference between business and EntrepreneurShip या एंटरप्रेन्योर, आपने यहाँ पे देख लिया है, ये मैंने यहाँ पर दिया हुआ है। सेम मैंने हिंदी में भी दिया हुआ है, आपको हिंदी की पीडीएफ में भी दिया हुआ है, सेम का सेम मैंने आपको हिंदी की पीडीएफ में भी दिया हुआ है। जब आप चेक करेंगे ये आ गया है, वर्ड टू वर्ड मैच है, वर्ड टू वर्ड। इस बार कंटेंट में खास बात यह है कि मेरा सारा टाइम कंटेंट में जा रहा है, एक एक चीज को मैं दोनों को सेट करके दे रहा हूं, जिसको english में समझ नहीं आएगा वो हिंदी में पढ़ लेगा। ठीक है, ये इस बार खास बात होने वाली है हमारे कंटेंट में, जो कि आपको कहीं नहीं मिलेगी, ये बात ध्यान रख लेना। सिंगल बुक आपको मार्केट में ऐसी नहीं मिलती जहां पे मैटर टू मैटर मैच मिलेगा आपको। ठीक है, अच्छा जी, ओके, चलिए। तो यहां पर जब मैं उद्यम की बात करता हूं, उद्यम क्या है, अब इसकी डेफिनेशन को पढ़ते हैं थोड़ा। EntrepreneurShip is the investing and risking, risking of time, money and effort. इसमें किस चीज का रिस्क है? टाइम का, मनी का और एफर्ट का। इसको सक्सेसफुल करने में, किसी व्यवसाय को प्रारंभ करने तथा उसे सफल बनाने में उसमें समय, धन तथा प्रयासों को, प्रयासों का निवेश करना ही क्या है, उद्यमिता है। क्योंकि यहां पर कुछ नया करने जा रहे हैं आप लोग, यहां पर कुछ नया करने जा रहे हैं, उसमें समय, धन तथा प्रयासों को निवेश करते हैं और वो रिस्की काम होता है। ये बात किसने कही? प्रोफेसर मुसेलमान एंड जैक्सन। ये डेफिनेशन भी याद रख लेना, क्योंकि पता नहीं दीपक ने कहा था, पता नहीं किस स्टूडेंट ने कहा था कि सर आप डेफिनेशन को भी साथ में लिया कीजिए, मुझे याद आ रहा है, तो ये डेफिनेशंस को मैं साथ में ले रहा हूं। आपको मोटे-मोटे तौर पर जो समझ में आ रहा है, समझ आ रहा है ना उद्यम क्या है। अब उद्यम को ऊपर से समझते हैं, वापस से समझते हैं। सामान्य अर्थ में उद्यमिता का तात्पर्य जोखिम वहन करने, उद्यम क्या है, जोखिम वहन करने एवं अनिश्चितताओं का सामना करने की योजना एवं साहस से है। इसमें मैंने कोई कारीगरी नहीं कही है, एज it is जैसा बुक में लिखा हुआ था मैंने सेम लाइन आपको दी है, मैंने इसमें छेड़ाछाड़ी नहीं करी है, क्योंकि डेफिनेशंस के साथ कभी छेड़ाछाड़ी नहीं करनी चाहिए। ठीक है, हाँ जतिन बिल्कुल ठीक बात है। ठीक है, सामान्य अर्थ में उद्यमिता का तात्पर्य जोखिम वहन करने एवं अनिश्चितताओं का सा, सामना करने की योजना एवं साहस से है, क्योंकि जहां पर बहुत ज्यादा रिस्क है, जहां पर ट्रेडिशनल business नहीं है, ट्रेडिशनल business मतलब जैसा नॉर्मली होता आ रहा है, जैसे किराने के, मैं उदाहरण देता हूं, आप मुझे आंसर देंगे फटाफट से। मैं आपसे क्वेश्चन पूछता हूं, आपके नजदीकी बाजार में कपड़े की दुकान खोली आपने, आपने कपड़े की दुकान खोले, किसका उदाहरण है, किसका उदाहरण है, ध्यान से देना। पहला business का, अभी तक जितना मैंने पढ़ाया उसके हिसाब से, यानी कि ए बी है आपका entrepreneur, C service, D none of the above. Answer दें फटाफट से मुझे। हेलो भानु, आंसर दें फटाफट से मुझे। मैंने अपने नजदीक, हमारे यहाँ पे गंगानगर में गोल बाजार फेमस है, मैंने गोल बाजार में जाके कपड़े की दुकान लगा ली। अभी तक मैंने जितना आपको बताया है, गोल बाजार में जाकर मैंने कपड़े की दुकान लगा ली, इसको किस कैटेगरी में डालोगे? EntrepreneurShip, business, सर्विस या none of the above? Gautam ने कहा business, दीपक ने कहा business, अरे बाकी कोई बताएगा क्या, सिर्फ बैठे रहोगे? शिल्पी कह रहे हैं ए business. ये business का ही उदाहरण है, क्योंकि लोग वैसा काम कर रहे हैं। मैंने तो जस्ट जाके दुकान खोल दी, कुछ नया किया, मैंने काम किया है नया, मेरे लिए नया है पर मार्केट के लिए नया नहीं है। अगर आप शार्क टैंक इंडिया में जाके कहो कि मैंने ना देखिए बड़ी कपड़े की दुकान खोली है, उसके लिए मुझे पैसा दे दो, वो थप्पड़ मार के भगा देंगे हमें, क्योंकि वो जो इन्वेस्टमेंट करते हैं वो एंटरप्रेन्योर पे इन्वेस्टमेंट करते हैं, बिजनेसेस पे नहीं करते हैं। लॉन्ग रन में जाके ये business में कन्वर्ट हो जाता है, लॉन्ग रन में जाके ये business में कन्वर्ट हो जाता है। बट जो स्टार्टअप्स होते हैं, स्टार्टअप्स कह लो, एंटरप्रेन्योर कह लो, वो रिस्की मैटर्स, रिस्की कामों के लिए होता है ये वर्ड यूज, ठीक है। अब मोटे तौर पर मुझे लगता है आप लोगों को समझ में आ गया होगा ये सारा कहानी। चलिए, तो उद्यमिता से आप क्या समझे, इसमें देखिए क्या होता है, नया काम होना चाहिए, नया काम होना चाहिए, रिस्क होना चाहिए, और business तो होना ही चाहिए। Business मतलब व्यापार, business बोल दो, सर्विस बोल दो, ये तो होना ही चाहिए, बट वो नया, नए तरीके का काम होना चाहिए और उसमें रिस्क बहुत ज्यादा होना चाहिए। अब रिस्क किस चीज का हो सकता है, टाइम का भी, मनी का भी, ठीक है, और एफर्ट्स तो है ही है, मेहनत।
ये आप लोग नोट करना, ये चीजें बाद में आपको ढूंढनी पड़ेंगी किताबों में, पर इसमें से एमसीक्यूज बनते हैं। आज मैं आपके पिछले 3 सालों के जो 3 पेपर हुए हैं Junior Accountant के, उनका पोस्टमार्टम कर रहा था, ठीक है। तो ये चीजें ध्यान रखना, इन्हीं में से एमसीक्यू बन जाता जैसे मैंने अभी बनाया था। तो अब हम पढ़ते हैं, सामान्य अर्थ में उद्यमिता का तात्पर्य जोखिम वहन करने एवं अनिश्चितताओं का सामना करने के साहस और योजना से है। इन शॉर्ट आपको मैंने कुछ इसके एग्जाम्पल लिखवा दिए, फ्लिपकार्ट, जोमैटो, पेटीएम, ठीक है, मोबीक्विक, ये सारे इसके एग्जाम्पल हैं, लिख लेना। अच्छा जी, आधुनिक क्षेत्र में उद्यमिता का विस्तार हुआ है, नए नए उपक्रमों की स्थापना, नियंत्रण, उपक्रम में परिवर्तन, सृजनशीलता, ये बहुत सारी चीजें हुई हैं, ठीक है। इसको करने वाले व्यक्ति को हम क्या बोलते हैं, ये ध्यान रख लो। जो व्यक्ति ये योग्यता रखता है उन्हें उद्यमी या साहसी कहते हैं। जो व्यक्ति ये सब काम करता है उसको उद्यमी या साहसी के नाम से जाना जाता है। ये आपका एमसीक्यू है, ध्यान रख लेना, इसको नोट कर लेना, ठीक है। अच्छा सर, डेफिनेशन ये मैंने आपको पढ़ा दी। किसी व्यवसाय को प्रारंभ करने तथा उसे सफल बनाने के लिए समय, धन तथा प्रयासों का निवेश करना ही उद्यमिता है। किसने कहा था? प्रोफेसर मुसेलमैन एंड जैक्सन ने, ठीक है। ये आपको नोट कर लेना है, ये बात किसकी है। हालांकि मुझे, मेरा एक्सपीरियंस रहा है, मुझे कभी डेफिनेशंस ना तो मैंने याद करी ना मुझे हुई। अब मुझे ये याद नहीं आता कि मैंने कोशिश करी और मुझसे हुई नहीं, या मैंने कभी किया ही नहीं, ठीक है। बट मुझे ये याद आता है कभी मैंने कोशिश ही नहीं की डेफिनेशनों को याद करने के। बट हाँ, आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है तो आपको ये मेहनत करनी चाहिए। चलिए अब बात आती है नई डेफिनेशन की। 3 डेफिनेशंस मैंने आप लोगों के लिए लिए हैं। प्रोफेसर उदय पारिक एंड मनोहर नादकर्णी, ये क्या कहते हैं? उद्यमिता से आशय समाज के नए उपक्रम स्थापित करने की सामान्य प्रकृति से है। उद्यमिता से आशय क्या है? समाज में नए उपक्रम स्थापित करने की प्रवृत्ति से है। मतलब कुछ नया लाने के लिए, समाज में कुछ नया लाने के लिए जो, जो बूस्टर चाहिए हमें, उस प्रवृत्ति, जो नेचर चाहिए, उसको इन्होंने बोला है, ठीक है। इंग्लिश में भी लिखा हुआ है, आप लोगों को ये पीडीएफ मिल जाएगी। सेम मैटर आपको इंग्लिश में दिया हुआ है, मैंने आपको दिखा दिया है। जो नए स्टूडेंट बार बार जुड़ते हैं मैं उनको दिखा देता हूं। सेम ये मैटर आपको इंग्लिश में मिलने वाला है, ये लिखा हुआ सेम सेम का सेम मैटर इंग्लिश में, जिनको नहीं मालूम इंग्लिश में लिखा हुआ आपको मिल जाएगा, ठीक है। अब जो थर्ड डेफिनेशन आती है वो आती है डेफिनेशन आपकी in the word of Joseph M, आगे इसका नाम क्या है, श्कम्टर, श्कम्टीर है, श्कम्टीर है, जो भी है, इसको देखना है। Entrepreneur is an innovative function. अब इनोवेटिव क्या होता है? इनोवेशन, नवाचार, ठीक है। ये क्या होता है? एक नवाचार का फंक्शन है।
सर डेफिनेशन देने वाले के नाम पर ही एमसीक्यू आ सकते हैं? बिल्कुल आ सकते हैं। इन ये ये एग्जाम में सबसे बड़ी गड़बड़ ये है कि एमसीक्यू के जिसने डेफिनेशन दी ना उसके ऊपर भी एमसीक्यू बना देते हैं। चलिए, जोसेफ ए शुम्पटर, इसका नाम शुम्पटर है हिंदी में। उद्यमिता एक नव प्रवर्तनकारी कार्य है, यह स्वामित्व की अपेक्षा नेतृत्व कार्य है। यह स्वामित्व की अपेक्षा नेतृत्व का कार्य है, मतलब यहां पर यहां पर लीडरशिप ज्यादा बढ़िया रोल प्ले करती है, यानी कि उसकी उसका वेटेज ज्यादा रहता है। ये बात को आपको ध्यान रखना है, ठीक है। लीडरशिप का वेटेज ज्यादा रखता है। मोटे मोटे शब्दों में समझ में आ गया जो कि मैंने आपको शॉर्ट में लिखवाया था। अगर आपको कुछ समझ नहीं आया तो आप मुझसे पूछ सकते हो, ये डेफिनेशंस हो गई हैं। अगर आपको कुछ समझ नहीं आया तो आप लिख सकते हो, इससे रेलेवेंट बात ही लिखना, कोई चौथी पांचवी बात मत लिख देना, पहले बता रहा हूं मैं आप लोगों को। बाहर की, आज टॉपिक से बाहर की बात जिसने लिखी मैं उसको ब्लॉक कर दूंगा, ध्यान रखना आप, है ना। व्यवसाय एवं उद्यम में क्या अंतर है? व्यवसाय एवं उद्यम में क्या अंतर है ये मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं। व्यवसाय और उद्यम में क्या अंतर है मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं। साधारण रूप से दोनों को एक समझा जाता है परंतु अंतर होता है, मैंने आपको बता दिया। व्यवसायी वह व्यक्ति होता है जो पुराने विचार, यहां पर आपको शब्दों को नोट करना है, पुराने व्यवसायिक विचार के साथ व्यवसाय संचालित या शुरू करता है, ठीक है। एग्जाम्पल मैंने आपको लिखवा दिया था, मैंने अपने शहर में कपड़े की दुकान खोली है। सर business को कला मानेंगे? बिल्कुल मानेंगे। business एक आर्ट है यार, हर कोई थोड़ी ना उठा के कर लेगा। आप सोचो, आप क्यों कंफ्यूज होते हो कला या साइंस में? business आर्ट क्यों नहीं है यार? business करना खेती का काम है, आर्ट का मतलब उसको सीखना पड़ता है, business को सीखना पड़ता है। business साइंस है, हाँ है, business के क्योंकि प्रिंसिपल है, business के नियम कायदे पढ़ते हैं ना अपने, business के प्रिंसिपल भी हैं, तो business साइंस भी है। अब आप खुद लॉजिक लगाओ, आर्ट का मतलब उसके उसके लिए आपको सीखने की जरूरत है business, हाँ सीखने की जरूरत है। business के लिए डिग्री की जरूरत नहीं है, पर business के लिए सीखने की जरूरत तो है। हर कोई business नहीं कर सकता है। अगर कोई चीज हर कोई नहीं कर सकता है मतलब वो एक आर्ट है, आर्ट को सीखना पड़ेगा आपको, आर्ट को सीखना पड़ता है ना, तो business हर कोई नहीं कर सकता है। अब आप कहोगे सर सर business हर कोई क्यों नहीं कर सकता? अरे business हर कोई करने का मतलब यह है हर किसी के बस की बात नहीं है business करना। जितनी टेंशन बिजनेसमैन को होती है, नौकरी वाले को कहाँ होती है? आठ घंटे की ड्यूटी है तो आठ घंटे टेंशन है, बिजनेसमैन को चौबीस घंटे की टेंशन है व्यापार की, ठीक है। तो business आर्ट है, सौ परसेंट है। कोई किताब कैसे मर्जी कुछ लिखते हो मुझे वो नहीं पता, मैंने सारी किताबें नहीं पढ़ी हुई, बट business लॉजिक लगाओ ना, आर्ट क्या होता है, ठीक है। हाँ इसके लिए कोई डिग्री नहीं चाहिए, बट सीए करने के लिए डिग्री चाहिए, बस इतना। प्रोफेशन के लिए देखिए, एक क्वालिफाइड प्रोफेशनल के लिए आपको डिग्री चाहिए, बट बिजनेसमैन के लिए कोई डिग्री नहीं चाहिए।
चलिए, तो इसका एग्जाम्पल मैंने आपको कह दिया था, ये पुराने तरीके के काम आप अगर कर रहे हो, हाँ आपने जरूर नया किया है पर वो नॉर्मली मार्केट में होता था, इसीलिए वो क्या है, उद्यम नहीं है। बस इतनी बात आपको याद रखनी है, बाकी आप पढ़ लेना। ये पीडीएफ मैंने आपके पढ़ने के लिए ही है, ये पीडीएफ आप लोगों के पढ़ने के लिए ही मैं ऐप में डाल रहा हूँ, इसमें और ऐसा कुछ नहीं है जिसमें मुझे बहुत डिटेल में जाना पड़े। और उद्यम वह व्यक्ति है जो दुनिया में बदलाव लाने का काम करता है, कुछ नया करने की कोशिश करता है, जिसमें कोई रचनात्मकता, कुछ नवीनता होती है, जोखिम लेता है, ये शब्द ध्यान रखना, ठीक है। ये स्टार्टअप वर्ड भी इसके लिए यूज होता है। सर मार्केट में ट्रेडिंग करना business है? हाँ ट्रेडिंग करना business है, उद्यम मत बोल देना उसको। कैरेक्टरिस्टिक्स, अब आते हैं अपने विशेषताओं की तरफ। हम आ गए हैं विशेषताओं की तरफ, हम आ गए हैं विशेषताओं की तरफ। अगर कुछ समझ नहीं आया, english medium please sir, हाँ ये लो english मीडियम, देखो ये लो english मीडियम, मुझे पता था ये english hindi वाली आपकी रोज की कहानी है, ये लो english मीडियम सर। इसलिए तो कल दीपक मुझे कह रहे थे ना, हाँ जैसे Elon Musk, very good example, वो बंदा, वो बंदा बिल्कुल एंटरप्रेन्योर है। अभी तक समझ आ गया सब कुछ? समझ आ गया तो यस करो, मैं आगे बढ़ूं फटाफट से। कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ EntrepreneurShip, और इसमें क्या-क्या खास बातें हैं वो ध्यान रखनी है हमें, क्या-क्या इसमें खास बात होती है वो हमें ध्यान रखना है, ठीक है। क्रिएटिव एक्टिविटी, ध्यान देने वाली बात क्या है, क्रिएटिव एक्टिविटी मतलब कुछ नया करने की आदत, कुछ नया करें, क्रिएटिव होना चाहिए, कुछ नया सोच, नया। क्रिएटिव में क्या होता है, कुछ नया, नई सोच, ठीक है, कुछ नई सोच करने की बात करते हैं वो। ये सब ट्वेल्थ में था, हाँ था, बिल्कुल सही बात है, ठीक है। क्रिएटिव एक्टिविटी, अब होता क्या है, ध्यान देना। अब ये क्रिएटिव एक्टिविटी का क्या मतलब है, आपने अगर शार्क देखिए, सही टाइम पे सही चीज मार्केट में आई है, पहली बार ऐसा लग रहा है। शार्क टैंक इंडिया अगर आप लोगों ने देखा हो तो ये सब चीजें आपने वहां पे देखी हैं, सुनी हैं, समझी हैं, अगर आपने देखा है तो ठीक है। अब किसने नहीं देखा मुझे नहीं पता। शार्क टैंक इंडिया इस इंडिया के सबसे बड़े, सबसे बड़ा कॉलेज है। मैं तो कहता हूं अगर आज वो एडमिशन शुरू करें, अगर आज शार्क टैंक इंडिया कहे कि नहीं मैं business की तैयारी शुरू करवाता हूं, सबसे पहले मैं अपना रजिस्ट्रेशन करवाऊंगा, फीस जितनी मर्जी लेगा वो, क्यों आईआईएम तक समझाने में कई महीने लगेंगे जो शार्क टैंक इंडिया ने अपने 30 एपिसोड्स में समझा दिया, ठीक है। सबसे बड़ा business का स्कूल है वो।
चलिए अब मैं आपको बताता हूं, ध्यान देना, क्रिएटिव एक्टिविटी। अगर आप, आपने वहां सुना हो तो वो उन्होंने पूछा था कि आप ऐसा कौन सा यूनिक काम कर रहे हो, आप कौन सा यूनिक काम कर रहे हो, यानी कि यूनिक, न्यू, कितनी बड़ी प्रॉब्लम सोल्व करने जा रहे हो। आपने ये शब्द सुने होंगे वहां पर, कितनी बड़ी प्रॉब्लम सोल्व करने जा रहे हो। अगर आप किसी प्रॉब्लम को सोल्व नहीं करने जा रहे हो, आपको याद होगा वहां पर दो चार ऐसे लोग भी आए थे, एक वो नाभि को गोल कर रहा था, अट्रैक्टिव बना रहा था, कोई प्रॉब्लम है कोई नाभि को गोल करने के लिए, ऐसे व्यक्ति भी आए थे। अगर आपने शार्क टैंक में देखा वो गिलास को मास्क पहना दिया था, ऐसे लोग भी आए थे। वो कोई बड़ी प्रॉब्लम नहीं थी, वो एंटरप्रेन्योर नहीं थे, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है कि आपका आइडिया कितना यूनिक था, कितना न्यू था, कितना प्रॉब्लम थी। अगर आप उन चीजों पे काम कर रहे हो जिसमें क्या हो गया है, गुड्स और सर्विस आप क्रिएट कर रहे हो या बना रहे हो, गुड्स और सर्विस अगर आप बना रहे हो किसी तरह का, ध्यान देंगे, अगर आपने कोई वस्तु बनाई है या कोई सेवा, अब आपने वहां देखा होगा कई लोगों ने नए तरह के केले, केले के पैकेट, केले के चिप्स, याद होगा आपको शार्क टैंक इंडिया में मैंने 30 के 30 एपिसोड देखे हैं, ठीक है, केले के चिप्स वहां पे इंट्रोड्यूस हुए थे, या वो नई तरह की सर्विसेज लेके आए थे, कई तरह की एप्स आई थी, आपको देखा होगा। लास्ट एपिसोड में उन्होंने केबल टीवी के लिए एक नया बॉक्स बना दिया था जिसमें वो सारे सब्सक्रिप्शन इकट्ठे दे रहा था वो। तो एंटरप्रेन्योर क्या करते हैं, गुड्स और सर्विस को बनाते हैं, क्रिएटेड या made by entrepreneur in place, जगह के हिसाब से, जगह के हिसाब से, रंग रूप में, उसके आकार में, उसमें क्या कर देते हैं, वो बदलाव कर देते हैं, जिससे समाज के लिए वो फायदेमंद हो जाता है, जिससे वो समाज के लिए फायदेमंद हो जाता है। मैं देखिए शार्क टैंक इंडिया आपने देखा होगा, मैं उससे लिंक कर करके बता रहा हूं, जिसने नहीं देखा वो देखना जरूर, बहुत फायदा होने वाला है आप लोगों को, कॉमर्स के स्टूडेंट को तो बहुत ज्यादा फायदा होने वाला है, ठीक है। ये तो वरदान साबित हुआ है कॉमर्स के स्टूडेंट्स के लिए। तो यहां पर देखिए, आप कुछ नया बना रहे हो, कुछ नया बना रहे हो, कुछ नई सर्विस बना रहे हो, वो रंग रूप में, रंग रूप आकार में मार्केट में भिन्न हो और समाज में वो कुछ काम आए, समाज के लिए कुछ फायदे की चीज वो हो, ठीक है। अच्छा, पीटर एफ ड्रक, पीटर एफ ड्रकर, अब ये नई डेफिनेशन आई है, देखिए यहाँ पे। हालांकि हर, हर डेफिनेशन को याद करना जरूरी नहीं है, बट मैंने यहां पर रखा है, जो स्टूडेंट करना चाहें वो कर लें, ठीक है। जो स्टूडेंट करना चाहें, जो स्टूडेंट करना चाहें वो कर सकते हैं। यहां पर ये डेफिनेशन इंपॉर्टेंट नहीं है, बाहर जो डेफिनेशन थी वो इंपॉर्टेंट थी। बाहर जो मैंने तीन डेफिनेशन आपको दी थी वो जरूरी थी, ये वाली डेफिनेशन जरूरी नहीं है। अब यहां पर पीटर एफ ड्रकर ने क्या कहते हैं, EntrepreneurShip can turn even a heavy clay into gold. मतलब इनका कहना है कि एंटरप्रेन्योर जो होते हैं ना, उद्यमी होते हैं, वो रेत को भी सोना बना सकते हैं, मिट्टी को भी सोने में बदल सकते हैं। एंटरप्रेन्योर क्या करते हैं, मिट्टी को भी सोने में बना देते हैं, और ऐसा होता है। ऐसे ऐसे स्टार्टअप आए हैं जो पुराने कपड़ों से नई नई इनोवेटिव चीजें बना रहे हैं, ठीक है।
अब यहां पर ये मैंने अपनी कारीगरी कही है, यहां पर ये मैंने डाला, ये मैटर आपको बुक्स में नहीं मिलने वाला। ये हेडिंग्स जरूर मैंने किताबों से ली हैं, इसमें कोई शक की बात नहीं है, क्योंकि मैं हेडिंग के साथ छेड़ाछाड़ी नहीं करना चाहता था, क्योंकि एग्जाम में वो क्या है, 4 पॉइंट जो देगा, अगर मैं उन हेडिंग से ही छेड़ाछाड़ी कर लूंगा तो यहाँ पे आपके साथ मैं नाइंसाफी कर रहा हूं, क्योंकि क्वेश्चन वाले ने यही हेडिंग देनी है, क्वेश्चन वाले ने यही हेडिंग देनी है। मैंने हेडिंग के साथ छेड़ाछाड़ी नहीं करी, मैंने इसके अंदर मैटर जरूर अपना चेंज किया है, ठीक है। अब बता देता हूं इसमें, अब हिंदी वाले कहेंगे सर हिंदी थोड़ी दिखा दो, तो मैं हिंदी भी दिखा देता हूं। ये दोनों फाइलें आपको ऐप में मिलने वाली हैं, तो इसलिए लड़ना नहीं, ध्यान रखना, ठीक है। तो यहां पे कहते हैं आज वर्तमान में ऐसे कई उद्यम सामने आ रहे हैं जो हमारे दिन प्रतिदिन के कचरे से भी, आपको याद होगा आप बहुत सारी चीजें ऐसे सुनते होंगे जिन्होंने क्या किया, कचरे से भी टाइलें बना रहे हैं, सुना है ना आपने, कचरे से भी क्या कर रहे हैं, टाइल्स बना रहे हैं। कचरे से क्या कर रहे हैं, टाइलें बना रहे हैं। कचरे से टाइल्स आपने सुना होगा कि यार वो कचरे से टाइल बन रही है, या कचरे से आपने नितिन गडकरी जी को सुना होगा जो हमारे सड़क और परिवहन मंत्री हैं, कचरे से क्या कर रहे हैं वो सड़कों में ना वो जो बिटुमिन बनता है, जो क्या बोलते हैं बिटुमिन ही बोलते हैं ना, उसके अंदर वो कचरा प्लास्टिक मिक्स करके सड़कें बना रहे हैं, जिससे सड़कों की उम्र और बढ़ जाएगी। तो ऐसे नए नए आइडियाज आते हैं, है ना। इसके बाद आप देख रहे हैं पुराने वस्त्रों से, आपने शार्क टैंक इंडिया में ही देखा था, वो पुराने पुराने कपड़ों से क्या कर रहे थे वो लोग, अपने वो नए फैशनेबल आइटम्स बना रहे थे। वो नए बच्चे से आए थे ना, अठारह अठारह बीस बीस साल के बच्चे, उन्होंने क्या किया था, नया स्टार्टअप खोला है, वो कपड़ों से नई क्रिएटिविटी करके उन्होंने नए नए डिजाइन बनाए थे। तो ये मैंने ये मैंने डाला है ये मैटर, तो आप इसको पढ़ना जिससे आपको और समझ में आएगा, ठीक है। ये जो नोट्स हैं ये सिर्फ कट कॉपी पेस्ट नहीं हो रहे हैं, कहीं से भी उठाया और कहीं भी चिपका दिया, ऐसा बिल्कुल नहीं होने वाला है। इसमें जहां जहां हम लोग अपना इनपुट दे सकेंगे, जहां आपको सिर्फ किताब पढ़ के समझ आ जाए, हम वो काम भी कर रहे हैं, ये बात आप समझ लेना, ठीक है। अदरवाइज क्या होता है, आप रट्टाफिकेशन करते हैं, किताबों में कोई वैल्यू एडिशन नहीं होता है। हम जहां जहां कोशिश कर सकते हैं वहां पे अपनी वैल्यू एडिशन जरूर करेंगे। अच्छा, यही तो फर्क है, एक पब्लिकेशन वाला सिर्फ किताबें बनाता है और एक टीचर किताब लिखे तो उसमें फर्क होता है। उपक्रम की स्थापना एवं संचालन, जब हम कैरेक्टरिस्टिक्स पढ़ रहे हैं तो अब दूसरा आ गया establishment and operation of enterprises, यानी कि स्थापना भी करनी है और उसको चालन भी करना है हिंदी में, ठीक है। मतलब इतना जोर जोर से बोल के ना थोड़ा थक गया, कोई बात नहीं। उपक्रम की स्थापना एवं संचालन। अब उद्यमिता क्या करती है? उद्यमिता व्यवसाय प्रधान अभिवृत्ति है। यह व्यक्तियों को इस बात की प्रेरणा देती है कि वे नवीन व्यवसायों की स्थापना करें। पहला शब्द आपको यहां ध्यान रखना है, उपक्रम की स्थापना, आप क्या कर रहे हैं, स्थापना कर रहे हैं, फिर उसको संचालन कर रहे हैं। ये कोई बड़ी बात नहीं है। आपको यहां पर सिर्फ इतना समझना है कि कुछ नया आप स्थापित करो, कुछ नया लाओ, नया लाओ, नया चलाओ। अब देखो वो इंग्लिश इंग्लिश शुरू हो गया, वो हिंदी हिंदी, यार पढ़ लेने दो, मैं दोनों पढ़ा रहा हूं। देखो एक टीचर सोचो दोनों को कैसे लेके चल रहा होगा, आप ये भी तो देखो, एक टीचर दोनों को लेकर चल रहा है, दोनों के लिए मटेरियल बना रहा है, आपको पता है। आप ऐसे मत करो यार, ठीक है। दोनों को पढ़ने का मटेरियल दे रहा हूं यार, फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ा रहा हूं, फिर ऐसे तंग मत करो, ठीक है। नया business लाओ, मैंने यहां पे शॉर्टकट लिखा है, लिख लेना कॉपी में, नया लाओ। इस हेडिंग का मतलब क्या है, नया लाओ नया चलाओ। सर इसका क्या मतलब हो गया? सिंपल सा मतलब है, नया business बनाओ, नई चीज लाओ और उसको चलाओ भी, यानी कि स्थापना तो करनी है, उसका संचालन भी करना है, उसको चलाना भी है। अब मैंने उदाहरण यहां पे मैंने डाला ओला का, ओला सुना है ना, ओला, हाँ वही ओला, ओला ओला ने अपना स्कूटर मार्केट में उतारकर एक नए बाजार को छेड़ दिया है। अब ओला ने क्या किया, ओला ने देखा मार्केट में डिमांड है, ओला ने देखा मार्केट में एक डिमांड है, ठीक है, हाँ है। अब ओला ऑलरेडी टैक्सी के business में थी, आपको मालूम हो, मैं ओला के सर्विसेज यूज करता हूं, आपने भी जयपुर में यूज की होगी, मैंने दिल्ली में भी यूज करता था उसके लिए। तो ओला की टैक्सी सर्विस, एग्रीगेटर सर्विस में यूज करता था। अब ओला ने स्कूटर बनाया है, स्कूटर लॉन्च किया है, मैंने उसकी भी बुकिंग करवा रखी है। हाँ डिलीवरी कब होगी भगवान जानता है, ठीक है। तो ईवी आया, ओला को अपॉर्चुनिटी मिली, उसने अपनी ईवी बाइक लॉन्च कर दी और बहुत अच्छा रिस्पॉन्स भी मिला है। हालांकि उनकी सर्विस लेट हो गई है, उन्होंने इसकी अक्टूबर में डिलीवरी करनी थी, अभी तक डिलीवरी नहीं हुई है। मैंने 15 अगस्त को ही बुकिंग करवा ली थी इसकी, ठीक है। अच्छा, तो नया लाओ, यहां लिख लेना, नया लाओ नया चलाओ। सर याद रहेगा अब तो, है ना। एक मिनट, अब हम आगे हैं। अब यहां पर result of different changes, third definition आ गई, रिजल्ट ऑफ डिफरेंट चेंजेस। पहले इसको पढ़ लेते हैं, फिर मैं आपको इसको एक्सप्लेन भी कर दूंगा, ठीक है। उद्यमिता क्या करती है, उद्यमिता क्या करती है, ऑब्जर्व करती है मार्केट में क्या चेंज हो रहा है, मार्केट में क्या चेंज है, उसके हिसाब से वो नए प्रोडक्ट लाती है। जैसे मैं बात करूं, आप ध्यान से देना, अभी आपने मेटा का नाम सुना है, मेटा का। अभी ये मेटा क्या चीज है, फेसबुक ने अपना नाम बदल दिया, मेटा, फेसबुक से मेटा कर दिया है। मेटा इज वर्चुअल वर्ल्ड, मेटा क्या है? वर्चुअल वर्ल्ड है, मतलब एक आभासी दुनिया। मैं अभी जिनका कॉल आ रहा था ना, वो मेरे पार्टनर है दिल्ली में, वो आईटी का बंदा मास्टर है वो, ठीक है, मेरे आईटी के प्रोजेक्ट चलते रहते हैं उनके साथ। तो हम लोग ये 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 पर्सन मुझे वीआर के बारे में सिखा रहे हैं पिछले तीन सालों से, वर्चुअल रियलिटी के बारे में। अब तो मैं बहुत कुछ जानता हूं, मैंने इसके लिए चैनल भी बनाया था पर समय नहीं दे पाता वहां पे। Virtual reality, augmented reality, three D, अच्छा खासा सीख चुका हूं मैं इनके बारे में, ठीक है। तो इन्होंने मुझे तीन चार साल पहले से ही कह रहे थे, फेसबुक अब लॉन्च कर रहा है, बहुत सारी माइक्रोसॉफ्ट, ये सारी कंपनियां अब लॉन्च करने वाली हैं इसको, होलोग्राम वगैरह। अब ये क्या हो रहा है, ये ऑब्जर्व कर रहे थे, ये ऑब्जर्व कर रहे थे मार्केट में क्या चेंज हो रहा है, नई नई टेक्नोलॉजी आई। हालांकि वीआर एआर बहुत पुरानी टेक्नोलॉजी होगी, सात आठ दस साल हो गए इनको लॉन्च हुए को, होलोग्राम को, बट इन्होंने धीरे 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 इसके ऊपर काम शुरू किया और आज ये स्थिति में आ गए कि इन्होंने अपनी ऐप्स लॉन्च करनी शुरू कर दी हैं। अब इसका इकोसिस्टम बनना शुरू हो गया है। तो उद्यमिता क्या करती है, परिवर्तनों को नोटिस करती है, सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक, तकनीकी, सरकारी नियम कायदों को ऑब्जर्व करती है। जैसे पेटीएम का याद है आपको, सरकारी परिवर्तन क्या था, फटाफट से बताओ, पेटीएम का फायदा कब हुआ था? इधर से पेटीएम लॉन्च ही हुआ था, साल दो साल तीन साल हुए थे, मोबीक्विक लॉन्च हुआ था, सरकार ने नोटबंदी कर दी, सरकार ने नोटबंदी कर दी। तो उद्यम खुलते हैं, नए नए उद्यम खोलते हैं। फिर इसके बाद क्या हुआ, भीम यूपीआई आ गई। भीम यूपीआई कैसे लॉन्च हुई? क्योंकि डिजिटल करना है, डिजिटल करना है, डिजिटल करना है। तो इसीलिए ये एक परिवर्तनों का क्या होता है, परिणाम होता है, ठीक है। मार्केट के चेंजेस को ऑब्जर्व किया जाता है, उसका ये परिणाम होता है। अब मैंने यहां पर एक अलग ही उदाहरण दिया है, आपको देख लेना। यहां पे मैंने एक अलग ही उदाहरण दिया है यहां पर। यहां पर आजकल क्या हो गया है, लोग मीट जानवरों को मारकर खाने की बजाय आजकल वीगन होते जा रहे हैं। वीगन आपने वर्ड सुना होगा, ठीक है। बेसिकली ये नॉन वेज की तरह टेस्ट तो देता है पर वो नॉन वेज नहीं होता है, वेजिटेरियन ही होता है, ठीक है। या लैब बेस्ड, या फिर लैब बेस्ड मीट आजकल तैयार होता है, जिसमें लैब के अंदर मीट तैयार हो रहा है। आप लोगों ने अगर इसके बारे में सुना हो, वो एक्चुअल में मीट नहीं होता है, नॉन वेज नहीं होता है, पर वो लैब बेस्ड होता है, ठीक है। तो उस तरह की चीजें मार्केट में आ रही हैं, वो मार्क लोगों की सोच के हिसाब से लोगों ने चीजें निकालनी शुरू करी हैं। तो वो आजकल बहुत चलता जा रहा है कि जानवरों को मत मारो, ठीक है। अच्छा जी, तो ये मैंने उदाहरण यहां पर नया डाला है, आप देख लेना इसको। मैं जो भी आपकी प्रैक्टिकल अप्रोच है मैं उसको इस किताबों के अंदर डाल रहा हूं, जो चीजें मेरी नॉलेज के हिसाब से हैं, ठीक है। अच्छा सर, सर और सब्जेक्ट का टाइम क्या है? पहले ये तो पढ़ लो, और सब्जेक्ट भी आ जाएंगे। टीचर्स जो मैंने टीचर अपॉइंट किए हैं ना, जैसे मैंने business स्टडीज का एक टीचर अपॉइंट कर लिया है, उसने आज वो मैटर बना रहा है, अभी वो मैटर बना रहा है, ठीक है। मैंने अकाउंट्स के टीचर्स को हायर किया है, वो मैटर बना रहे हैं। सबसे बड़ा चैलेंज ये होता है कि मैटर दोनों लैंग्वेज में बनाना है। एक लैंग्वेज में अगर english में बनाना हो ना आज मैटर है, hindi में बनाना हो आज मैटर है, दोनों में एक जैसा मैटर बनाना हो वही सबसे बड़ा चैलेंज है, ठीक है। उसी में समय जा रहा है, इसलिए वो टीचर अभी मैटर बनाने में लगे हुए हैं। मैं भी उनको नहीं छेड़ रहा हूं, मैं भी आप लोगों को पढ़ा रहा हूं, ठीक है। तो जब वो टीचर आ जाएंगे तब आप लोगों को टाइम मिल जाएगा। अभी टाइम है, जब तक वो नहीं आ रहे तब तक मैं पढ़ा रहा हूं आपको। चलिए, अवसर खोजने की प्रक्रिया, क्योंकि मैं भी चाहता हूं आप लोगों को क्वालिटी मिले, एक टीचर आपको सब कुछ ना पढ़ाए, ठीक है। अगर मैं सारे सब्जेक्ट पढ़ाऊंगा, ये, ये नहीं है कि मुझे आता नहीं है, क्योंकि मैंने ये सारे सब्जेक्ट डिस्टिंक्शन से पास किए हुए हैं, मैंने ये सारे सब्जेक्ट डिस्टिंक्शन से पास किए हुए हैं। I am a qualified chartered accountant. ये सब्जेक्ट में अच्छा था इसीलिए मैं सीए बना, इसमें कोई शक की बात किसी को नहीं होनी चाहिए। बट मैं हर सब्जेक्ट आपको उस क्वालिटी के साथ और उस एनर्जी के साथ नहीं पढ़ा सकता हूं, ये बात क्लियर है, आप भी जानते हैं मैं गलत बात नहीं बोल रहा हूं। बट जब तक वो टीचर नहीं आते तब तक मैं दो तीन सब्जेक्ट आपके ये ले रहा हूं, दो सब्जेक्ट ले रहा हूं। जैसे ही वो टीचर आ जाएंगे इकोनॉमिक्स के, business के, अकाउंट्स के, तब ये मैं उनको हैंड ओवर कर दूंगा और मैं बाकी चीज़ों पे, आपके बुक्स पे ध्यान दूंगा, आप लोगों की डिलीवरी करवाने वाले उन चीज़ों पे काम करना शुरू करूंगा, क्योंकि वो सारा का सारा मेरे इर्द गिर्द ही है ये काम, ठीक है। ऑनलाइन क्लास भी नया परिवर्तन है। अब ये परिवर्तन नया नहीं रहा डियर, अब ये पुराना हो गया है। नई चीज़ें मैं आपको बताऊंगा, नई चीज़ क्या आने वाली है, ठीक है। अभी कुछ अभी नहीं बोलते यार, फिर वो लीक हो जाते हैं आइडियाज़। अभी कुछ नया आने वाला है, मैं नहीं लेकर आ रहा, धीरे धीरे टेक्नोलॉजी आ रही है। अवसर खोजने की प्रक्रिया, हाँ, बट मैं चाहता हूं कि जब वो टेक्नोलॉजी ढंग से धरती पे उतरे, अभी वो आने वाली है अगले दो सालों में आप देखेंगे, तब मेरे पास अच्छे खासे पैसे हों कि मैं उसमें सबसे आगे आऊं, ठीक है, और बड़े बड़े स्टार्टअप्स की भी बैंड बजा दूं, मेरा ध्यान वहीं है। अवसर खोजने की प्रक्रिया, देखिए अब, अब ना उद्यमी के पास एक अच्छी आर्ट ये है कि वो मार्केट में जैसे ही प्रॉब्लम आती है वो फटाक से उसके अंदर एंट्री मार लेता है। जैसे जोमैटो और स्विगी ने, जैसे जोमैटो और स्विगी ने, अभी जोमैटो और स्विगी ने क्या देखा कि लोग अच्छा से अच्छा खाना खाना चाहते हैं, इसीलिए उन्होंने क्या किया, एक जगह से दूसरा खाना घर तक पहुंचाना शुरू कर दिया। तो उन्होंने अवसर खोजा, जैसे ओला ने अवसर खोजा, ओला ने देखा इलेक्ट्रिक मार्केट है तो उसने अपनी लात घुसा ली वहां पे। तो एक एक एंटरप्रेन्योर के पास उस अवसर खोजने की ताकत होनी चाहिए। जैसे मेरे जैसा व्यक्ति भी कुछ अवसर खोज रहा है, जैसे लॉकडाउन लगा तो कई अकेडमीज ने अपने कोर्सेज इतने सस्ते कर दिए और बल्क में बेचे हैं, ठीक है, क्वालिटी दी नहीं दी भगवान जानता है, उन्होंने कोर्सेज बेच दिए, पैसा कमाया है खूब, पर क्वालिटी नहीं दी, बच्चों के रिजल्ट में कोई फर्क नहीं आया। हाँ, उन्होंने लाखों कोर्सेज जरूर बेचे लॉकडाउन के कारण से, क्योंकि ऑफलाइन कोचिंग बंद थी, उनके पास सेटअप लगे थे, उन्होंने कोर्सेज बेच दिए, 5000 वाला कोर्स 2000, 1500, 1000, स्कीमें लगा लगा बेच दिए। बट बात वही है क्वालिटी, क्योंकि जितने ज्यादा बच्चों पे आप जाओगे क्वालिटी नहीं दे पाओगे, ये बात हमें समझनी पड़ेगी। इसलिए मैं कहता हूं, मेरा, मैं खुद ऑनलाइन टीचर, ऑनलाइन टीचिंग के फेवर में था, बट ऑनलाइन टीचिंग अपनी जगह है। अभी स्टूडेंट्स आप लोग आते हैं, अभी आप लोग आते हैं, पीछे यूट्यूब ये बताता है कि कौन सा बच्चा कितनी देर बैठा, मतलब बच्चा स्टूडेंट वाइज नहीं बता पाता यूट्यूब, पर ये जरूर बताता है कि ऑन एन एवरेज बच्चे ने 4 मिनट बैठा, 10 मिनट बैठा, 15 मिनट बैठा, ये दिखाता है यूट्यूब, ठीक है। तो इससे पता चलता है कि मैं तो एक डेढ़ घंटा बोल रहा था, पर स्टूडेंट 10 मिनट भी नहीं बैठ के पढ़ रहे ऑन एन एवरेज। आप, आप में से कई स्टूडेंट पूरा सुनते हैं, दीपक, पार्थ, ठीक है, जतिन, ये पूरा सुन के जाते हैं, ये कुछ स्टूडेंट ऐसे हैं। बट कुछ स्टूडेंट ऐसे हैं आ रहे हैं और जा रहे हैं, पिकनिक मना रहे हैं, ठीक है। तो ये चीजें होती हैं, इससे, इससे, अ, फर्क। बट जब ऑफलाइन होगा, ऑफलाइन में जो स्टूडेंट एक बार आ गया वो 5 घंटे तो बैठ के पढ़कर जाएगा ही। तो बस यही फर्क है कि कुछ गिनती के स्टूडेंट ही ऑनलाइन को ऑफलाइन बना चुके हैं, बाकी सारे के सारे अपना वेस्ट कर रहे हैं टाइम, ठीक है। इसीलिए मैं ऑफलाइन कोचिंग दूंगा इस बार, जिससे पैसे चार्ज करूंगा। ऑनलाइन तो मुझे पता है पढ़ना किसी ने है नहीं, कुछ गिनती के यही 3-4 नाम ऐसे, कुछ 10-15 नाम होंगे, बाकी सब पिकनिक मनाने आते हैं। चलिए, जोखिम वहन करना मैंने आपको बता दिया, जोखिम तो वहन करना ही पड़ता है। अब मोटा मोटा आपको यहां पर ये लिखा हुआ है, इस पूरे कहानी में, इस पूरी कहानी में यही लिखा हुआ है कि बड़े बड़े लोग, ध्यान देंगे, बड़े बड़े लोग, मतलब ज-, लोग क्या करते हैं, बड़ी बड़ी नौकरियां छोड़कर, बड़ी बड़ी नौकरियां छोड़कर क्या करते हैं, अपने business करते हैं। और मैंने यहां पर लेंसकार्ट के सीईओ पीयूष बंसल का उदाहरण दिया हुआ है। मैंने यहां पर लेंसकार्ट के सीईओ पीयूष बंसल का उदाहरण दिया हुआ है कि उन्होंने भी अपनी माइक्रोसॉफ्ट की नौकरी छोड़ी थी अपने इस स्टार्टअप के लिए, ठीक है। उन्होंने भी अपनी माइक्रोसॉफ्ट के अंदर नौकरी छोड़ी थी, अच्छी खासी नौकरी थी, इस स्टार्टअप को चलाने के लिए। I hope clear हो गया होगा। मतलब रिस्क तो लेना ही पड़ता है, बिना रिस्क ले तो कुछ गाड़ी बनती नहीं। अब मैंने भी अपनी इतनी अच्छी प्रैक्टिस छोड़ी हुई, आपको पता है, अगर आप मेरे शहर में आके पूछो कि सीए सतीश अनेजा जीएसटी के अच्छे कंसल्टेंट थे, अब थे क्यों? क्योंकि अब मैंने अपनी प्रैक्टिस को ना के बराबर कर दिया है, क्योंकि समय मिलेगा तभी तो करूंगा। केसेस आते हैं, मैं लोगों के व्हाट्सएप पे वो केस की फाइल भेजते हैं, नोटिस भेजते हैं, मैं उनको खोलता तक नहीं हूं, क्योंकि जैसे ही खोलूंगा मुझे फिर वो कॉल आ जाएगा कि हाँ उन्होंने पढ़ लिया होगा। मैं उनके मैसेज खोल ही नहीं रहा, इतने इतने सारे नोटिस आ रहे हैं। आप लोगों को ये आपको लगता होगा कि वेला बंदा है, कईयों को लगता है ना कि वेला है, कुछ भी आगे लिख के चले जाते हैं। मैंने अपनी प्रैक्टिस, जो मेरी जीएसटी की प्रैक्टिस इतनी अच्छी प्रैक्टिस है, मैंने उसको छोड़ा हुआ, क्यों? रिस्क लिया हुआ मैंने, ठीक है।
इनोवेशन, अब इनोवेशन तो लाना ही पड़ेगा ना। जैसे अब अमूल का एग्जांपल मैंने यहां सेट किया है, ये बेटा आप पढ़ लेना, ये आप लोगों के लिए पीडीएफ है, बुक पढ़ने के लिए है, मैं आपको सिर्फ एक्सप्लेन कर रहा हूं। मैंने इसके अंदर उदाहरण भी डाल दिए, आपको याद रहेंगे, बस कॉपी में लिखते रहना, थोड़ा थोड़ा कॉपी में ये सब लिखते रहना जो मैं बोल रहा हूं। ये मैंने यहां पर उदाहरण फिट कर दिए जहां जहां हो सकते थे। यहां पे अब इनोवेशन का उदाहरण मैंने क्या फिट किया है, अमूल 1960 में भी अच्छा काम कर रहे थे, बट आज अमूल ने अपने आप को बिल्कुल बदल लिया है। आज अमूल कई राज्यों में काम कर रही है, अपनी टेक्नोलॉजी उसने नई नया इनोवेशन किया, नए नए प्रोडक्ट लॉन्च कर रही है। अमूल आप देख रहे हैं ना, एनर्जी बार, चॉकलेट, दूध, नए नए बिस्किट और पता नहीं क्या क्या लॉन्च करता जा रहा है। हालांकि अमूल business में है, बट वो नई टेक्नोलॉजी और वो सब चीजें यूज करता जा रहा है। तो इसलिए मैंने यहां पर अमूल का एग्जाम्पल लिया, और भी बहुत सारे एग्जाम्पल आ सकते थे, बट अमूल आप लोगों से डेली लिंक है, लिंक्ड है, ठीक है। अब मैं बात करता हूं उद्यमी के गुण। वो थी उद्यम की कैरेक्टरिस्टिक्स। अब यहां बात हो रही है उस व्यक्ति की, ध्यान देंगे, उस व्यक्ति की जो business करने जा रहा है, ठीक है। अब हम बात कर रहे हैं उस व्यक्ति की जो business करने जा रहा है। सबसे पहले तो वो स्वस्थ होना चाहिए, उसका स्टेमिना बड़ा होना चाहिए, ठीक है। बढ़िया स्वास्थ्य होगा तो बढ़िया काम कर पाएगा। हाँ पतंजलि बोल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। बढ़िया स्वास्थ्य होगा तो बढ़िया काम कर पाएगा, ठीक है। इसमें मुझे नहीं लगता मुझे कुछ बताना चाहिए, इसलिए मैं इसमें एग्जाम्पल भी कुछ सेट नहीं कर पाता यार। स्वास्थ्य में क्या एग्जाम्पल सेट करूं, किसका करूं कि बढ़िया स्वास्थ्य होगा तो, या तो उद्यमी की बात हो रही है, ठीक है, इसलिए मैं यहां पे कोई एग्जाम्पल नहीं सेट कर पाया। इसकी क्वालिटीज है, लिख लेना, क्वेश्चन यही बनेगा, इनमें से कौन सी एक एंटरप्रेन्योर की क्वालिटी नहीं है। चार देगा, तीन होंगी, एक नहीं होगी, ये एमसीक्यू बन जाएगा, ये मैं आपको दे दूंगा, ठीक है। हार्ड वर्किंग होना चाहिए, बिल्कुल होना चाहिए हार्ड वर्किंग। इसमें तो कुछ मुझे नहीं लगता सिखाना चाहिए, या तो आपको पता ही है। आशावादी, ऑप्टिमिस्ट, यार आशावादी तो होना ही चाहिए ना, पॉजिटिव व्यक्ति, पॉजिटिव थिंकिंग। मैं तो पढ़ा ही रहा हूं मेरे भाई। वो फ्यूचर दर्शी होना चाहिए, अब उसमें फ्यूचर देखने की शक्ति होनी चाहिए। जैसे मैंने आपको बोला ना, अब ध्यान से सुनना, मैंने, मैं अपने एग्जाम्पल को यहां लिख लेता हूं, लिख लेना।
अब मैंने आपको बोला ना, एक एजुकेशन में नया सिस्टम आने वाला है जहां पर ये बड़े-बड़े जो कोचिंग इंस्टीट्यूट है इनको भी बदलना पड़ेगा, ठीक है। और मैं भी चाहता हूं कि तब तक मेरे पास 2 4 5 करोड़ रुपया मेरे हाथ में हो, तब मैं भी उसका यूज कर पाऊंगा, ठीक है। तो बात यहां पर यही हो रही है कि उसको भविष्य वक्त, भविष्यदर्शी होना चाहिए कि मार्केट कैसे बदल रहा है, आप मार्केट में क्या चीज नहीं ला सकते हो, ठीक है। अभी देखो, कोई भी कोचिंग इंस्टीट्यूट किताब देता है क्या आपको? कोई भी कोचिंग इंस्टीट्यूट आपको बुक देता है? क्योंकि बुक छापना अपने आप में एक चैलेंजिंग काम है, ठीक है। उसका डिस्ट्रीब्यूशन उससे बड़ा चैलेंजिंग काम है। कोई, कोई एकेडमी दे रही है तो आप मुझे बताओ, बुक्स, नोट्स, वो पीडीएफ वीडियो वो अलग चीज है। क्या आपको कोई बुक्स इस तरह से देता है? नहीं, बुक्स वाले अलग हैं, कोचिंग वाले अलग हैं। अपने कोचिंग में वो कोई बुक्स दे रहे हैं? नहीं दे रहे हैं। तो यहां पर अच्छा, मैं बुक्स के अलावा कुछ नया भी करने की प्लानिंग कर रहा हूं, बट वो डिपेंड करेगा आपका एग्जाम सितंबर में हो जाए। अगर सितंबर से लेट होगा तो वो चीज भी मैं नहीं इंप्लीमेंट कर दूंगा, पर पहले मैं किताबें बनाना चाहता हूं, ठीक है। अब इफेक्टिव पर्सनैलिटी, ये देखिए, ये जो हेडिंग्स है ना, ये सिर्फ पढ़ने के लिए, आप इसको पढ़ लेंगे तो इजी हो जाएगा। मैंने ये दे दिया, इसमें थ्योरी भी लिख दी है कि भैया उसकी पर्सनैलिटी बढ़िया होनी चाहिए। अब इसमें मैं क्या समझाऊंगा, खुद ही पढ़ लेना यार। कैपेसिटी टू टेक डिसीजन, उसमें निर्णय लेने की क्षमता है। अगर निर्णय नहीं ले सकता तो business क्या खाक चलाएगा? डिसीजन लेने की क्षमता तो होनी चाहिए ना। तो इसलिए मैं थोड़ा जल्दी चल रहा हूं, आप भी समझ गए होंगे कि इसमें कुछ बताने वाला नहीं है। इमेजिनेटिव, वो कुछ नया सोच पाए। इमेजिनेटिव का मतलब है कुछ नया सोचने की शक्ति हो, ठीक है, कुछ नया सोच पाए, कल्पना शक्ति बढ़िया हो, और कल्पना शक्ति कोई रीजनेबल हो। यहां पर यही लिखा हुआ है, कोरी कल्पनाएं ना हो। जैसे आप लोग सोच लें यार मैं तो 100 में से ना 99.99% मार्क्स लाऊंगा, और आपको भी पता है आपकी औकात 60 की भी नहीं है, ठीक है। हाँ, तो आप ये 99% की कल्पना करे जा रहे हो तो फालतू की बात है। या फिर आप सोच रहे हो मैं ना पूरा इंडिया खरीद लूंगा, मैं जस्ट आपको समझा रहा हूं कि यार ऐसी चीजें बात कर रहे हैं हम, रिलायंस वाले भी नहीं सोच सकते कि हम पूरा इंडिया खरीद लेंगे, ठीक है। तो बस वही बात है, इमेजिन, वो उसकी कल्पना शक्ति होनी चाहिए, पर ऐसी नहीं होनी चाहिए कि सिर्फ कल्पनाएं ही हो, फिर वो धंधा क्या करेगा, वो सोचेगा ही सिर्फ, ठीक है। तीव्र बुद्धि होनी चाहिए, आत्मविश्वास होना चाहिए। ये तो फालतू के पॉइंट्स थे, मुझे मेरा, मुझे टॉपिक करवाना था इसलिए मैंने आपको ये करवा दिया है, बट ये चीजें आप पढ़ भी सकते हो, ठीक है। अभी इंपॉर्टेंस ऑफ एंटरप्रेन्योर, अब इससे फायदा क्या होता है ये देखने वाला है, इससे उपयोगिता क्या होती है अब हमें वो समझना है, ठीक है। इंग्लिश वालों को बता दो, ये मैटर आपका इंग्लिश में भी है, जो नए, जो नए आते रहते हैं ना उनको भी लगना चाहिए कि हाँ हमारी भी है इंग्लिश वाले में। ये लो, ये सारा मैटर इंग्लिश में है, भूल मत जाना कि हाँ।
अभी कोई क्वेश्चन है तो पूछ लो, मैं एक मिनट का ब्रेक लेना चाहूंगा, बोल बोल के थक गया। कुछ क्वेश्चन पूछना है, ये सर वैकेंसी कब आएगी, पेपर कब आएगा ये पता है मुझे सितंबर में, वैकेंसी कब मर्जी आए उससे क्या फर्क पड़ता है, पड़ता है क्या? फार्म जब मर्जी भरा लो। ये फालतू के क्वेश्चन मत लाया करो यार, पता है जब पेपर की डेट दे दी उन्होंने, अब सर वैकेंसी कब आएगी, पेपर दे दिया उन्होंने यार, कैलेंडर दे दिया। पूछना है तो कुछ पूछ लो फटाफट से, कुछ क्वेश्चन पूछना है या मैं आगे चलूं? सर मटेरियल दोनों लैंग्वेज में मिलेगा, दोनों लैंग्वेज में आपके सामने ही है, पढ़ के देख लो, कहीं कोई दिक्कत आती है तो मटेरियल में। सर हिंदी कहीं ऐसे तो भारी भारी शब्द तो नहीं डाल दोगे जो पढ़ने में नहीं आएंगे, आपके सामने है, मैं उसी में से पढ़ के पढ़ा रहा हूं, आप लोगों के सामने ही है, मैं उसी में से पढ़ के पढ़ा रहा हूं हिंदी और इंग्लिश दोनों की फाइलों को। तो बच्चों के ऐसे क्वेश्चन आ रहे हैं मेरे पास, ठीक है। सर किताब में कोई शब्द, शब्दों को समझ में तो आ जाएगा, आपके सामने है, सिंपल लैंग्वेज लिखी हुई है, तो ऐसी चीजों में फंसना नहीं है। हाँ कई बार कुछ गूगल, कई बार हम गूगल का यूज करते हैं तो वहां पर गूगल कई बार हिंदी के कुछ ऐसे शब्द दे देता है जो कि थोड़े टफ होते हैं, ऐसा हो जाता है, बट हम उसको भी अब ना कम करने की कोशिश कर रहे हैं, बिल्कुल मिनिमाइज, मतलब उसका इफेक्ट ना आए, ठीक है। आप लोगों के सामने है, चाहे इंग्लिश की फाइल देख लो चाहे आप हिंदी की फाइल देख लो, ये लो आप पढ़ के देखो स्क्रीन पे, आपको दिक्कत लगती है कहीं? नितेश ध्यान से सुनना, पेपर टू तो पूरा कवर हो ही रहा है, पेपर वन के लिए मुझे जो टीचर्स चाहिए वो भी हो जाएंगे, कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। तो मैं पूरा करवाने की, पूरा करवाऊंगा, इसमें कोई शक वाली बात नहीं है, बट अभी मैं पेपर वन पे ध्यान नहीं दे रहा हूं। पेपर वन अगर शुरू भी होगा तो मार्च के आसपास ही शुरू करूंगा, क्योंकि एक तरफ तो मुझे रोज मटेरियल बनाना पड़ रहा है, रोज क्लासेस लेनी पड़ रही हैं अपनी खुद की, और दूसरी तरफ मुझे उनको अरेंज भी करना है, तो टाइम अभी थोड़ा कम मिल रहा है, पर मैं हाँ सिलेबस हो जाएगा। सर आपने जो पहले चैप्टर पढ़ाए हैं उनकी पीडीएफ कब मिलेगी? इंग्लिश में बन गई है भाई, वो डाल दी है मैंने, हिंदी में अभी टाइम लगेगा क्योंकि बनाएंगे अभी, ठीक है, बनती जाएंगी यार, अपलोड होती जाएंगी, टेंशन क्यों लेना, जो पढ़ रहा है एक बार उसको तो पढ़ते चले जाओ ना। मैंने आपको बोल दिया मार्च एंड या अप्रैल के फर्स्ट वीक में हम लोग आपको अवेलेबल करवा देंगे पूरा सिलेबस, तो अब कोई पहले कोई बाद में ऐसे ही चलेगा।
हेलो पूजा, बहुत लेट हो गए आज क्लास में। चलें शुरू करें अब टॉपिक, वापस से ब्रेक लिया था हमने। उद्यम की उपयोगिता। अब जो आपका ये उद्यम है उसके क्या फायदा, उसके फायदे क्या हैं, उसकी क्या उपयोगिता है। देखिए उद्यम से क्या फायदा होता है। पहला फायदा, उद्यम से क्या फायदा होता है, मौजूदा उपक्रमों में ग्रोथ में योगदान। ध्यान देना, जो आज के उपक्रम है उसमें क्या होता है, एक नया नवाचार ले आते हैं हम लोग। उसमें क्या होता है, एक नवाचार ले आते हैं। उद्यमी से ये फायदा होती है। सर वो कैसे? यार आप सोचो ना, अमूल का ही उदाहरण ले लो। अमूल अपने तरीके से चलता जाए तो एक दिन वो बाहर हो जाएगा और कम, बाबा रामदेव जैसी कंपनी आके पूरा मार्केट खा जाएंगे, पतंजलि जैसी। तो अब अमूल जैसी कंपनियों के लिए भी ये फायदे की बात होती है कि जब वो इस तरह के नए नए रिस्क लेते हैं, नए नए चीज़ें मार्केट में लॉन्च करते हैं, नई सोच के साथ, नई प्रॉब्लम को सोल्व करने के साथ में, तो वो नए जो पुराने उपक्रम होते हैं उनकी ग्रोथ में योगदान देते हैं। आप देखते हैं अमूल कितनी बड़ी कंपनी बन गई है, पच्चीस हजार तीस हजार करोड़ की टर्नओवर है उनकी साल की। सर वाईटी वाला भी सब्सक्रिप्शन चार्ज करोगे फ्यूचर में? अभी दिमाग नहीं लगा रहा यार, ठीक है, करना होगा कर लूंगा। कोई सब्सक्रिप्शन है वो पचास रुपये सौ रुपये महीना है, ठीक है, वो मुझे ऐसे ही दे दोगे स्टूडेंट्स आप लोग, तो उसकी टेंशन नहीं है। तो ये समझ लो कि मौजूदा उपक्रमों की ग्रोथ में क्या होगा, योगदान होगा। अच्छा दूसरा, नवीन वस्तुएं एवं चातुर्य विकास में सहायक, help in developing new product and technique. यार इसमें कुछ समझाना पड़ेगा मुझे। क्या होता है आपको पता ही है, मैंने आपको पहले ही बताया कि उद्यम का, उद्यम मतलब एंटरप्रेन्योर के कारण आपको ये फायदा होने वाला है कि आप नए नए प्रोडक्ट लॉन्च कर पाते हो, नए नए टेक्निक मार्केट में दे पाते हो। अभी आपने देखा होगा लेंस कार्ट ने क्या किया, पूरे चश्मों की रेंज ही बदल दी है, चश्मों की दुनिया ही बदल दी है। वो स्टाइलिश चश्मे, अलग-अलग लेंस के चश्मे आपकी आंखों के हिसाब से बढ़िया बढ़िया प्रोडक्ट आपको दे रहा है। तो इससे फायदा ये होता है, thank you Bhanu, इससे फायदा ये होता है कि आपको बढ़िया बढ़िया टेक्नोलॉजी मिलती है, सस्ती सस्ती टेक्नोलॉजी मिलती है। आज आप ऑनलाइन एजुकेशन ही देख लो, ये वॉकॉम है, ये मैं घर पे यूज करता हूं, हमारी अकेडमी में एक लाख दस हजार रुपये वाला वॉकॉम यूज होता है, ये सिर्फ दस हजार रुपये वाला वॉकॉम है, ठीक है। तो ये नई नई टेक्नोलॉजी आती है, नए नए चीजें आती हैं, तो मार्केट में क्या होता है, एक नया नया सिस्टम लॉन्च हो जाता है, नई तरह की चीजें मार्केट में आ जाती हैं, ठीक है। नए नए प्रोडक्ट से नए नए, ये कौन लाता है, उद्यम लाता है। कौन लाता है इसको, उद्यमी तो लाते हैं, नए रिस्क लेके नई चीजें बनाते हैं, खोजते हैं, फिर मार्केट में वो चीजें चल जाती है तो जिंदगी आसान होती है। सबसे बड़ी, सबसे बड़ा उदाहरण लीजिए, सबसे बड़ा उदाहरण लीजिए आपका मोबाइल फोन का कैमरा, पूरा दुनिया ही बदल दी यार मोबाइल कैमरे ने। आज आप देख रहे होंगे ये सारा जो टिकटॉक चल रहा है, ये सारे जो रील्स चल रहे हैं, आप देखते हैं ना इंस्टाग्राम रील्स, यूट्यूब शॉर्ट्स आप लोग देख रहे हैं, ये किसके कारण देख रहे हैं? मोबाइल कैमरे के कारण से। अब जिसने मोबाइल कैमरा, जो इसने बड़े बड़े लाखों के कैमरे आते थे, आज वो आपके पांच हजार दस हजार के मोबाइल फोन के अंदर इतनी अच्छी क्वालिटी आने लग गई है। क्यों? वो किसी ने इनोवेशन किया था, उस, उसको इतने कैमरे में उसने फिट किया था, आज वो सारी दुनिया वहीं चल रही है, लोग लाखों रुपए कमा रहे हैं इस मोबाइल कैमरे से। आप देखते हैं ना इंस्टाग्राम वाले और ये यूट्यूब वाले लाखों रुपए महीना कमा रहे हैं मोबाइल कैमरे के थ्रू रिकॉर्डिंग करके, एडिटिंग करके। तो ये नए नए, नहीं तो उनको लाखों रुपए का कैमरा खरीदने में जोर आ जाता था, हजारों रुपए का कैमरा खरीदने में, ठीक है। तो मोबाइल कैमरे ने दुनिया ही बदल दी। तो ये नया नया जो उद्यम आता है, थैंक यू स्टूडेंट्स। अभी हम एक बार टॉपिक कर लें, फिर मैं आपसे आपको जवाब भी दूंगा आराम से। बहुत बढ़िया लिख रहे हैं आप लोग, अच्छा लगता है जब आप लोगों को वैल्यू होती है, ठीक है। Opportunity to full human potential, अब ध्यान देंगे यहां पर, मानवीय क्षमता के उपयोग में कारगर। अभी यहां पर आपको देखिए, ये कोई पॉइंट ऐसा नहीं है जिसमें मुझे कुछ समझाना पड़े, इसमें फिर भी आपको लगता है कि यार नहीं समझा दो। मोटे मोटे तौर पर आप ये देखेंगे, सबसे पहले तो आप कर क्या रहे हैं, उद्यम की उपयोगिता, उद्यम से क्या क्या फायदे होते हैं यार सोच के देखो। उद्यम से जीडीपी बढ़ जाएगी, उद्यम से जीडीपी, अब मोदी जी क्यों कह रहे हैं स्टार्टअप इंडिया को क्यों प्रमोट करना चाह रहे हैं, जीडीपी बढ़ाओ, इससे जॉब्स मिलेंगी लोगों को ज्यादा से ज्यादा, लोग स्किल्स सीखेंगे, मार्केट में नए नए प्रोडक्ट लॉन्च होंगे, हम एक्सपोर्ट कर पाएंगे, समझ रहे हो, लोगों के जीवन में सुधार होगा, कंपटीशन बढ़ेगा। आप सोच के देखो, ये जो स्टार्टअप्स हैं, ये फ्लिपकार्ट आया है या ये लेंस कार्ट आया है या ये ऑनलाइन एजुकेशन हुई है, इससे क्या क्या बदला। आज आप लोग 10 बजे घर पे 10 बजे भी पढ़ाई कर रहे हैं, नहीं तो पहले जो लोग जॉब में जाते थे वो तैयारी कर पाते थे क्या? नहीं। ये ऑनलाइन एजुकेशन किसने शुरू करी? ये कंपनियां तो लेके आई, ये यूट्यूब जैसी कंपनियां या ये जो ऐप बनाने वाली कंपनियां जिनसे हम लोगों ने ऐप ले रखा है, या ये स्टार्टअप्स, ये कैसे हुआ सोच के देखिए, इनसे क्या बदला। इनसे आज मैं 10 बजे तो क्लास शुरू करता हूं, 9 बजे क्लास शुरू करता हूं और रात को 12-12 1-1 बजे तक हम लोग पढ़ते हैं। तो जीवन बदला कि नहीं बदला? नहीं तो शाम को 7 बजे के बाद बच्चा नहीं पढ़ सकता था, उसको या तो सेल्फ स्टडी करनी पड़ती थी या फिर उसको कोचिंग जाना पड़ता था, तो वो 7 बजे तक उसको निकलना था, 6 बजे घर पे जाना था उसको। बट आज आप लोग अपने घर पे अपने हिसाब से अपने रूम में इवन अपने छत पे बैठ के पढ़ पा रहे हैं ड्यू टू ये EntrepreneurShip, ठीक है। तो इससे क्या क्या बदला आप खुद समझ पा रहे हैं। जूम ले लो, पूरा लॉकडाउन जूम ने काटा है लोगों का, बहुत बढ़िया एग्जाम्पल है। पूरा लॉकडाउन में लोगों का अरबों खरबों का जो business हुआ है वो जूम की मदद से हुआ है। चाहे वो स्कूल ले लो, चाहे बिजनेसमैन की मीटिंग ले लो, चाहे डॉक्टर्स की कॉल ले लो, वो सारा जूम पे हुआ है।
ठीक है, तो ये सारा आपको समझना पड़ेगा क्वेश्चन आपसे क्या जानना चाहता है। अगर उसने थोड़ी सी भी वर्डिंग चेंज कर दी तो आपको दिमाग में बत्ती जलनी चाहिए। ये नहीं है सिर्फ आप ये हेडिंग पढ़ लोगे यार ऐसी तो नहीं आई थी, दिमाग की बत्ती जलनी चाहिए। मैं लॉजिकल समझा रहा हूं आपको, ठीक है। तो उद्यम के क्या फायदे हैं यार, उद्यम के यही तो फायदे हैं। हाँ मोहित, हाँ आपने जो लिखा है बारहवीं वाली है। मानवीय क्षमता का उपयोग कर रहे हैं। अब इंसान की जो जो कैपेबिलिटी है उसको अंदर से खींच कर ला रहे हैं। आप देखेंगे इंजीनियर्स वेले बैठे थे, अब उन लोगों से काम ले लेकर उनको स्किल स्किल दिए जा रहे हैं। यानी तो बीच में इंजीनियर इतने ले लेके बेरोजगार घूम रहे थे, हालांकि घूम अभी भी रहे हैं, बट ये स्टार्टअप्स ने उनको काम दे दे के उनसे उनके जो कैलिबर है, उनकी क्षमताओं को बाहर निकाला है। आप इन चीजों को समझिए, ठीक है। अभी देखिए अगली हेडिंग क्या कहती है, देश के आर्थिक विकास का सूत्रधार, basis of economic development of nation. मैंने अभी आपको बताया ये क्या करता है, नई नई चीजें बना के लाता है, जिससे क्या होता है, पूंजी निर्माण होता है, देश का विकास तो हो रहा है। और क्या लिखा है इसमें, देश का विकास हो रहा है। नए उपक्रमों की सहायता, अब नए नए बड़े बड़े उपक्रम बनेंगे। अब फ्लिपकार्ट कितना बड़ा हो गया। इन हेडिंग्स में कुछ नहीं है, आपको बस दिमाग ऑन रखना है, तैयारी करना क्या है। अब नए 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 उपक्रम बने हैं ना, फ्लिपकार्ट क्यों बना, फ्लिपकार्ट कितना बड़ा उपक्रम बन गया, आप खुद सोच के देखिए, फ्लिपकार्ट कितना बड़ा उपक्रम बन गया आज। पेटीएम देख लो, पेटीएम देख लो आप, कितनी बड़ी कंपनी है वो। हाँ शेयर गिर रहा है वो बात अलग है, पर कंपनी कितनी बड़ी है। जोमाटो ले लो, स्विगी ले लो, पॉलिसी बाजार ले लो, ठीक है। तो नए नए उपक्रम आए हैं, बड़े बड़े उपक्रम आए हैं, उनमें बहुत हेल्प होती है। बाइनेंस देख लो जो चाइना वाली है। रोजगार के अवसर मैंने आपको पहले ही बता दिया। अब इससे क्या है, नई नई जॉब्स मिल रही हैं। अभी आप देखो फ्लिपकार्ट ने, फ्लिपकार्ट ले लो, जोमाटो ले लो, ठीक है, इन्होंने क्या किया है, कितने सारे डिलीवरी बॉयज, अच्छा डिलीवरी जो कुरियर वाला है उसने क्या किया है, इतने सारे लोगों को काम दे रहे हैं ये लोग, दे रहे हैं ना, आप लोग खुद देख रहे हैं। जोमाटो ने कितने कुरियर बॉय ये डिलीवरी के लिए लगा रखे हैं, स्विगी ने लगा रखा है, फ्लिपकार्ट ने लगा रखा है, ठीक है। कैपिटल फॉर्मेशन, लोगों के क्या हो रहे हैं, पैसे बन रहे हैं, लोगों के पैसे बन रहे हैं ना, ठीक है। अब पूंजी निर्माण को लोगों के business बन रहे हैं, business से लोगों के फायदे हो रहे हैं, वो लोग इन्वेस्ट कर रहे हैं। आपने देखा ना शार्क टैंक इंडिया में लोगों ने इन्वेस्ट किया है, शार्क टैंक इंडिया में लोगों ने इन्वेस्ट किया है, उससे उनके क्या बन रहे हैं, पैसे बन रहे हैं, तो पूंजी निर्माण में सहायता हो रही है, ठीक है। अच्छा जी, इकोनॉमिक डेवलपमेंट, ये तो आपको समझ में आ ही रहा है कि हाँ भैया उसमें इकोनॉमिक डेवलपमेंट हो रही है। ये वो पॉइंट हैं जो आपको देखते ही समझ में आ जाएंगे, ये वो पॉइंट हैं जो आपको देखते ही समझ में आ जाएंगे। ये पीडीएफ में ऐप में डाल ही रहा हूं, आपको पता ही है, हालांकि हिंदी वाली मैंने डाल दी थी, इंग्लिश वाली अब मैं डाल दूंगा। तो सिंपल सिंपल से पॉइंट है, बस फर्क ये आपको समझ में आना चाहिए कि यार इस क्वेश्चन में क्या मिलने वाला है मुझे। संतुलित आर्थिक विकास, बार बार सरकार क्यों कह रही है स्टार्टअप लाओ, स्टार्टअप्स के लिए स्कीम्स लॉन्च करने की बात करती है। हाँ वो बात अलग है कि सरकार लॉन्च करती है, जो अधिकारी होते हैं, जो आप जैसे लोग गवर्नमेंट जॉब में जाके बैठ जाते हैं, उसके बाद वो पता नहीं अपने आप को क्या समझना शुरू कर देते हैं। सरकार ने स्कीम बनाई पर उसको उतरने ही नहीं दिया जमीन पे, उसमें नियम शर्तें ऐसे लिख देंगे जो कि पूरी ना हो, वो स्कीम में धरी की धरी रह जाती हैं। ठीक है, बस उन्होंने सोच लेते हैं कि हमारी सरकारी जॉब लग गई, अब भाड़ में जाए दुनिया, तो उन्होंने कुछ नहीं करना बस। अभी देखिए आगे अगला पॉइंट आ गया, help in the execution of government policy. अब उससे फायदा क्या होता है, गवर्नमेंट पॉलिसीज में मतलब इस तरह से हेल्प करते हैं ताकि देश का विकास हो जाए, नियम कायदे बढ़िया से चल पाए, ठीक है, योजनाएं चल पाए। जैसे आपका आधार याद है ना आपको, अब आधार, आधार से इतना फायदा हुआ है, ये टेक्नोलॉजी से, ये नए वेंचर से, इससे इतना फायदा हुआ है कि आप मानेंगे नहीं, आज आप सिम लेने जाते हैं आधार का यूज कर पाते हैं। मैं जीरोधा का खाता खोलता हूं ऑनलाइन शेयर मार्केट के लिए, वहां से हो जाएगा। आने वाले टाइम में आप इंश्योरेंस का क्लेम लेंगे तो आधार से वेरीफाई करो, चलो। आज आप इनकम टैक्स की रिटर्न को आधार से वेरीफाई कर लेते हैं। तो आप सोचिए ये आधार ने हमारी दुनिया कितनी आसान कर दी है, आधार ने आपकी दुनिया कितनी आसान कर दी है। आज आप अकाउंट में डीमैट अकाउंट मिनट में खोल लेते हैं, किससे? आधार से वेरीफाई करके। इनकम टैक्स की रिटर्न मिनट में हो गई आपकी वेरीफाई। नहीं तो पहले बेंगलुरु जाती थी, वो आपको याद होगा जो सीए के आर्टिकलशिप है, वो पहले जो आपका I T R V निकलता था उसको पैक करके इकट्ठे करते रहते पहले आप, फिर उसका एक पैकेट बन के फिर आप उसको बेंगलुरु डिलीवर करते थे। आज करना पड़ता है? नहीं करना पड़ता। क्यों? आधार से ओटीपी वेरीफाई करो, काम खत्म। ठीक है जी। तो इससे सरकारी योजनाओं में, सरकारी नीतियों में भी सहायता मिलती है जब नई नई टेक्नोलॉजी आ जाती है। हेल्प इन सोशल चेंज, सामाजिक जीवन में तो बदलाव आता ही है। अब आप खुद ही समझदार हैं, आज ये स्टार्टअप्स के कारण ही आप लोगों के हर बच्चे के, हर व्यक्ति के हाथ में मोबाइल फोन है। ये यूट्यूब के कारण ही आप लोग आज मुझे यहाँ पे लाइव देख पा रहे हैं। जो मैं यहाँ बोल रहा हूँ वो हैंड टू हैंड आप लोगों तक पहुंच रहा है, मुझसे जो मैं बोल रहा हूँ उसको आप लोग पढ़ पा रहे हैं। ये टेक्नोलॉजी के कारण से हो रहा है, इस ऐप्स के कारण से हो रहा है। तो इससे सामाजिक बदलाव तो आता है, देखिए इसमें कोई शक वाली बात नहीं है, ठीक है। अच्छा, इससे अंधविश्वास, रूढ़िवादिता, कुप्रथाएं ये समाप्त होती हैं, ये कहने की बात है, ठीक है जी। मतलब ये सब होता है नो डाउट। आजकल आपके पास फेसबुक से, इंस्टाग्राम से जो जिस टाइप की न्यूज़ आप देखना चाहते हैं वो आती है।
Encourage to research and investigation. अब इससे क्या फायदा होता है? इससे ये फायदा होता है कि शोध को बढ़ावा मिलता है। इससे क्या होता है? शोध को और बढ़ावा मिलता है, बिल्कुल मिलता है भाई साहब। कंटिन्यूअसली रोज कुछ ना कुछ नया आ रहा है, उसको और कहते हैं कि नहीं, अभी जैसे लेंस कार्ट वाले पीयूष बंसल हैं, वो रुक थोड़ी ना गए, वो रोज नए नए टेक्नोलॉजी पे इनोवेशन कर रहे हैं और नए नए टाइप के चश्मे लॉन्च कर रहे हैं। पीयूष बंसल का एग्जाम्पल मैं इसलिए दे रहा हूँ, आजकल वो बहुत फेमस हैं अपने अपने कारणों से, ठीक है। नई टाइप के पेमेंट के सिस्टम आ रहे हैं, तो ये सब चीज़ें मार्केट में चेंज हो रही हैं, ये सब चीज़ें मार्केट में चेंज हो रहा है, ठीक है। हाँ यागमी, यागमी अगर मैं पढ़ने में, अगर मेरा प्रोनाउंसिएशन सही था तो हाँ आप एलिजिबल हैं। तो यहाँ पर आज हमारी एक घंटे की लगभग क्लास हो गई है। कल मैं इस टॉपिक को कंप्लीट कर दूंगा, लगभग 20-25 मिनट का, 30 मिनट का एक टॉपिक कल ये बचा है, ठीक है। राम राम, राम राम जी, राम राम। ये टॉपिक कल 20 25 30 मिनट का बचा हुआ है, इसको हम कल टेकअप कर लेंगे। और कल शायद आपकी क्लास नहीं होगी कल, क्योंकि हमारे घर में कल पूजा है और कल की क्लास नहीं होगी। हमारे घर में पूजा होती है, मंडे की कल पूजा है हमारे घर में, पूरा दिन ही गेस्ट रहेंगे, तो कल मैं आपकी क्लास नहीं ले पाऊंगा। कोशिश करूंगा, क्योंकि 10 बजे के बाद अगर मैं, मैं बता दूंगा आप लोगों को, क्योंकि 10 बजे तक अगर सब कुछ हो गया कंप्लीट तो मैं 10 बजे आप लोगों की क्लास ले लूंगा, क्योंकि कल हम थक बहुत जाएंगे, सारा दिन सुबह से भागम भाग रहेगी, ठीक है, सुबह से भागम भाग रहेगी। अगर पॉसिबल हुआ तो मैं कल आपकी 10 बजे क्लास ले लूंगा, क्योंकि कल हमारे घर सारा दिन ही पूजा रहेगी। तो कल मैं इसको पूरा करवा दूंगा, इस टॉपिक को। ये पीडीएफ इंग्लिश वाली मैं अपलोड कर रहा हूं, और पर कल 10 बजे के बाद क्लास हो सकती है। ये business मेथड का जो टॉपिक बचा हुआ है, कम से कम इसको हम पूरा करने की पूरी कोशिश करेंगे। हमारे, हमारे यहाँ पे एक पूजा होती है माघ के महीने में, जो लोहड़ी के बाद होता है, वहाँ पर उस चार जो सोमवार आते हैं उनमें से किसी भी एक सोमवार को हम अपने घर वो पूजा कर सकते हैं। ये हमारी जो कम्युनिटी है उसके अंदर ये सिस्टम है, ठीक है। तो इस मंडे को हम लोग अपने घर में कर रहे हैं। पिछले 2-3 सोमवार जो गए हैं माघ के महीने में, लोहड़ी के बाद, जो मकर संक्रांति के बाद, वो हमारी कम्युनिटी में दूसरे लोगों ने किया था। कल हम अपने घर पे कर रहे हैं, नेक्स्ट मंडे किसी और के घर पे हो सकता है, ठीक है। तो ये एक सिस्टम बना आ रहा है हमारे ट्रेडिशनली पुराने ज़माने से। तो हमारे घर में शिव जी की पूजा रहेगी कल, और पूरा दिन फिर हमारे क्या भंडारा चलता है प्रसाद का।
ठीक है, खुशबू ऐप पर ही, टेलीग्राम चैनल पर अभी ये, ये बुक्स की पीडीएफ हम लोग नहीं अपलोड करेंगे। टेलीग्राम चैनल पर हम एमसीक्यूज करेंगे या इंफॉर्मेशन शेयर करेंगे, ठीक है। टेलीग्राम चैनल पर एमसीक्यूज के लिए मैं एक पर्सन को अपॉइंट कर दूंगा। सिद्धार्थ कह रहे हैं खाने में क्या है। सिद्धार्थ आप कहाँ रहते हो? गंगानगर में रहते हो तो आ जाना, ठीक है। तो खाने में क्या होता है? खाने में राइस होते हैं। कल हमारे घर में अनाज नहीं आएगा, अना चावल को अनाज मत बोलना, रोटी नहीं चलेगी, आटा नहीं चलेगा। कल हमारे घर में राइस होंगे, चूरी बनती है हमारे घर में ज्वार के आटे की, वो बन चुकी है, वो कल, वो कल दी जाएगी। आलू रहेंगे, लस्सी रहेगी, इस तरह का प्रसाद रहता है, ठीक है। हाँ होता है, होता है, ठीक है। पूजा आपके जवाब का है हाँ। तो कल पूजा रहेगी, कल मंडे को, तो गंगानगर वाले लोग आ सकते हैं जो अगर गंगानगर से मुझे सुन रहे हैं, ढाई बजे के बाद। एड्रेस मैं बता दूंगा अगर पूछोगे तो, ठीक है जी। तो आज की क्लास को हम यहीं कंप्लीट करते हैं। कोई क्वेश्चन मुझे लगता है अगर बचता हो तो, अदरवाइज बाकी जिन्होंने बुकिंग करवानी है बुक्स की, काफ़ी सारे स्टूडेंट कर रहे हैं। अरे फ्री में कर लो यार। अब देखो भाई मैं फ्री में करवा रहा हूँ, पेड क्यों करना है तुमको? ऑफलाइन करना है तो गंगानगर में कर लेना। जब मैं फ्री करवा रहा हूँ तो पैसे क्यों देने हैं तुमने? पैसे देने हैं क्या बताओ? मैं, मैं पेड लॉन्च कर दूंगा। अब मैं फ्री में पढ़ा रहा हूँ, पैसे दे, जरूरी देने हैं आप लोगों ने? देने हैं तो भैया मैं अपना खाता नंबर दे देता हूँ, डाल दे, तुम राजी रहो यार। ऐप पर डायरेक्ट मिल जाएगी, हाँ ऐप पर वो जो कोर्स है उसके अंदर मिल जाएगी, ठीक है जी। अरे फ्री में पढ़ो रहा है, मसा तो मैंने अपना दिल खोला है, ठीक है। बस वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना, ठीक है। और कंटिन्यूसली हम ऐसी बातें करते रहेंगे। बुक, बुक्स में कंप्लीट कोर्स है, बुक्स में कंप्लीट पार्ट टू का कोर्स आपको मिलेगा। अभी ई बुक्स चलनी शुरू हो चुकी हैं धीरे धीरे। अगर खुशबू आपको नहीं पता हमारा सिस्टम तो मैं बता देता हूँ। हम लोग जैसे जैसे चैप्टर बनते जा रहे हैं उनको वहाँ पे अपलोड करते जाएंगे।
और अप्रैल में आप लोगों को बुक्स की डिलीवरी होगी। बुक्स की प्राइस चौदह सौ निन्यानवे रुपये है। अगर आप पाँच तारीख से पहले बुक कर लेंगे, बुकिंग के लिए सिर्फ आपको चार सौ निन्यानवे देने हैं, एक हज़ार रुपये आपको अप्रैल में लेंगे जब आपको बुक्स घर पे भिजवाएंगे। और जयपुर में तो मैं किताबें खुद लेकर आऊँगा, आप लोगों को बुलाऊंगा, क्योंकि जयपुर में मुझे पता है मुझे एक छोटा ट्रक भर के आना पड़ेगा जहाँ तक चांसेस हैं, ठीक है। अगर कोरोना की चक्कर नहीं रहेगा तो वो मिनी हाथी लेके मैं किताबों का जयपुर में आऊँगा अप्रैल के महीने में, आप लोगों से मिलूंगा भी, क्योंकि मेरा फिफ्टी परसेंट बुक्स जयपुर या जयपुर के आसपास ही डिलीवर होती है। तो मुझे मालूम है जयपुर के आसपास के स्टूडेंट्स को मैं अगर बुलाऊंगा तो वो आ भी जाएंगे। तो कोशिश करूंगा जयपुर में तो मैं पक्का से बुक्स लेके जाऊंगा, क्योंकि मुझे पता है कि वो छोटा हाथी या एक खूब बुक्स जाएंगी वहाँ पे जयपुर में, ठीक है। अरे जतिन टेंशन मत लो यार, ठीक है, ऐसा ही है। तो मैं वही कह रहा हूँ, तो जयपुर में तो मैं पक्का से डिलीवरी खुद भी जाऊंगा साथ में, और वहाँ पे किसी ऑडिटोरियम में हम लोग, कोशिश यही है जितना आप लोग प्यार करेंगे, बाकी आप लोगों का प्यार मिलता रहे, आगे भी अपने दोस्तों को मित्रों को शेयर करो यार, ठीक है। Thank you Kumar Ganesh. So अपने दोस्तों मित्रों को शेयर कर देना, उनको भी ठगी मत करवाने देना, लोग सिर्फ कोर्स बेच रहे हैं, ठीक है, क्वालिटी भूल जाएं। तो मैं कोशिश कर रहा हूं कि बुक्स में इस बार बढ़िया क्वालिटी दूं। जैसे देखो ये चीज़ मेरे सामने आ गई तो मैं इनको इंप्रूव करता जाऊंगा। जैसे मैंने पीडीएफ में कन्वर्ट किया, ये भाषा का देखो श का क्या हो गया, तो ऐसी चीज़ें मेरे सामने आती जाएंगी और मैं इनको इंप्रूव करता जाऊंगा। और आप लोग भी मुझे बताते चले जाना कि जहाँ पर थोड़ी बहुत भी मेरे से गलतियाँ रहीं तो मैं उनको इंप्रूव कर दूँ जब किताब छपे, ठीक है। चलिए, गौरव सिंह कह रहे हैं बोथ पेपर है क्या? देखो अभी पार्ट टू शुरू किया हुआ है, पार्ट वन भी हम लोग आपको कंटेंट दे देंगे, टेंशन मत लेना। पार्ट वन का भी मैं कंटेंट का अरेंजमेंट कर दूंगा, डोंट वरी। पिछली बार भी कर दिया था जेविनल के टाइम पे भी, अब भी कर दूंगा। कभी अजमेर भी आओ। खुशबू चार सौ निन्यानवे रुपये टोकन प्राइस है, चौदह सौ निन्यानवे रुपये है। चार सौ निन्यानवे इसलिए अभी ले रहे हैं कि स्टूडेंट्स को ज़्यादा रिस्क भी ना हो। अभी वो चार सौ निन्यानवे देगा, अप्रैल में हम उनसे हज़ार रुपये लेंगे, ठीक है। और अगर पाँच तारीख के बाद स्टूडेंट पैसे देगा तो सत्रह सौ निन्यानवे रुपये हो जाएगा, तीन सौ रुपये बढ़ जाएंगे, ठीक है। ये सिस्टम है। चार सौ निन्यानवे इसलिए ले रहे हैं ताकि आपकी पढ़ाई शुरू हो जाए, आप ऐप में देख पाओ कि हमारा कंटेंट कैसे है। सपोज कर लो आपको हमारा कंटेंट पसंद ना आए और आप हमें सारे पैसे अभी दे दो चौदह सौ निन्यानवे, जैसे बाकी अकेडमी वाले करते हैं, जो भी फीस होती है सारी ले लेते हैं इकट्ठी। आपको हमारा कंटेंट मान लो पसंद नहीं आया तो आप हज़ार रुपये मत देना, ठीक है। आप ई बुक्स पढ़ना, वहाँ पे टेस्ट भी पढ़ना, जो भी टेस्ट होंगे। तो इसीलिए हमने सिर्फ बेसिक प्राइस रखी है ताकि स्टूडेंट भी सेफ रहे, उसको हमारा कंटेंट अच्छा लगेगा तो वो हमें हज़ार रुपये देगा, अगर कंटेंट अच्छा नहीं लगेगा तो वो बाकी के हज़ार रुपये नहीं देगा। अपना बिल्कुल साफ क्लियर धंधा है इस बार।
सर उद्यमिता प्रोफेशनल एक्टिविटी है क्या? अभी मैं इसको प्रोफेशनल एक्टिविटी कैसे, मतलब आप वो प्रोफेशनल का मतलब से लिंक करना चाहते हो, अगर प्रोफेशनल के वो डीप मीनिंग से लिंक करना चाहते हो जिसमें लिखा होता है कि प्रोफेशनल के लिए उसको डिग्री की भी जरूरत होती है, तो तो नहीं है। डिग्री की जरूरत तो कहाँ है उद्यमिता में भी। उद्यमिता भी तो एक business ही है। आपने शार्क टैंक में देखा होगा, एक किसान आया बेचारा, वो किसान जुगाड़ू कुछ करके नाम था उसका, तो उसमें वो भी तो एंटरप्रेन्योर है, वो भी तो बिजनेसमैन है, ठीक है। पर क्या उसको कोई डिग्री या प्रोफेशनल वैसी जरूरत है? अगर आपका वैसे वाला मतलब था इस लाइन लिखने का, फिर कोई जरूरत नहीं है। जोधपुर का कोई प्लान नहीं है यार, जयपुर का तो प्लान सौ परसेंट है मेरा। ये कोरोना थोड़ा ठंडा हो जाए, जयपुर तो पक्का आऊँगा। सर टेस्ट सॉल्यूशन क्लास भी लोगे ना पहले की तरह? पूजा देखिए मैं आपको बता दूं, मेरी जो टेस्ट की ना प्लानिंग तो बहुत कुछ है, बट वो डिपेंड करता है कब क्या चीज़ हो पाएगी। जो भी बेस्ट होगा ना करूंगा, पर उस चीज़ का ना वीडियो सॉल्यूशन वाला अभी कमिटमेंट नहीं दे रहा, पर हाँ आप लोगों के लिए कुछ ना कुछ अरेंजमेंट कर दूंगा, क्योंकि देखिए जो कमिटमेंट करो ना उसको पूरा करो, इसलिए मैंने वो सारा सिस्टम ही चेंज कर दिया। आपको ध्यान होगा वो तीन सौ निन्यानवे वाला प्लान ही मैंने आप लोगों के लिए एडजस्ट कर दिया। वो इसलिए कर दिया कि जो चीज़ आप एक बार कर पा रहे हो ना उसके लिए बहुत ज़्यादा बाउंड होना पड़ता है। पहले मेरा स्टडी मटेरियल बन जाए, स्टडी मटेरियल बन जाएगा तो मैं फ्री ऑफ कॉस्ट भी कर दूंगा उस चीज़ के लिए, ठीक है। अलवर का प्लान था, अब नहीं है। हाँ जी सर, जोधपुर भी आओ कभी, ठीक है जी। आ, देखते हैं आप लोग, अगर देखो जयपुर के तो मुझे पता है कि मेरे ना जो बुक्स पिछली बार भी जेवीएनएल में ना फिफ्टी परसेंट बुक्स मेरी जयपुर में डिलीवर हुई थी, आप ये समझना। तो जयपुर से तो अच्छी खासी डिमांड रहती ही है हमेशा, जयपुर तो पक्का जाना बनेगा। बाकी जहाँ शहरों में अच्छी खासी डिमांड आई मैं वहाँ पे खुद जाऊँगा बच्चों से मिलने के लिए, ठीक है, क्योंकि मुझे पता है बहुत बच्चे प्यार करते हैं, स्टूडेंट्स प्यार करते हैं। जयपुर में तो सौ परसेंट जाना ही होगा, क्योंकि जयपुर से तो अच्छी खासी बुकिंग हो भी चुकी हैं, जयपुर से तो अच्छी खासी बुकिंग्स हो गई हैं, ऑलरेडी हो गई हैं, तो जयपुर में तो शत प्रतिशत मुझे जाना ही पड़ेगा, ठीक है। बाकियों का जगह का मैं नहीं बोल सकता। हाँ अच्छी खासी डिलीवरी आप लोग वहाँ पे अपने अपने फेसबुक पेज, अपने ग्रुप में बताओ यार कि मैं ऐसे पढ़ा रहा हूँ, कि मुझे यूट्यूब पे ऐड चलानी पड़ेगी फ्री क्लासेस के लिए भी, ऐसा करना पड़ेगा क्या? तो बड़ी शर्म की बात हो जाएगी आपके और मेरे दोनों के लिए। अगर मैं फ्री क्लासेस के लिए भी यूट्यूब पे ऐड चलाऊंगा तो ये आपके और मेरे लिए दोनों के लिए शर्म की बात है, ठीक है। आप अपने लोकल पेजेस, अपने लोकल ग्रुप्स में तो शेयर कर सकते हो ना कि हाँ यार फ्री में पढ़ लो, क्यों पैसे खराब करने हैं।
ठीक है, बाकी आप लोगों की मर्जी है। लाइक देखे कितने लोगों ने किया है, 27, और प-, पता नहीं कितने लोग होके चले गए होंगे। चलो जी, मर्जी आप लोगों की, मैं अपना काम करूंगा, आप अपना काम करिए।